हेलो एवरीवन, हेलो प्यारे प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब लोग? Welcome back to another class guys. और आज हम लोग collision फिनिश करने वाले हैं। तो momentum and collision का सेकंड पार्ट है। कल हमने आपको सिखा दिया था कि momentum conservation कैसे करते हैं, उसको डिफरेंट डिफरेंट केसेस में अप्लाई कैसे करते हैं। मैंने आपको ये भी दिखा दिया था कि भाई दिवाली में क्रैकर्स कैसे बर्न करने होते हैं। दिखाया था नहीं दिखाया था बेटा, विथ momentum conservation, है ना? तो आज तक सोचो कभी फिजिक्स की क्लास में ये सिखाया गया था कि दिवाली में पटाखे कैसे फोड़ते हैं, ये भी सर ने आपको सिखा दिया है ना। यस, तो this is the beauty of this class, right everyone. तो हमने वहां पे भी देख लिया था कि momentum conservation कैसे होता है। अब इस बार जब आप पटाखे फोड़ोगे दिवाली में तो आपका फोकस किस चीज पे होगा? जैसे ही बम रखा, आग लगाई, और जैसे ही वहां पे हुआ ब्लास्ट सा हुआ छोटा सा, है ना, फिर आप देखना एक पार्टिकल इधर जाएगा थ्री मीटर पर सेकेंड से, एक पार्टिकल इधर जाएगा फोर मीटर पर सेकंड से, तो तीसरा पार्टिकल ऐसे जाएगा फाइव मीटर पर सेकंड से। याद आया कल वाला एग्जाम्पल, याद आया है ना? यस, तो that is momentum conservation for you everyone. And now we are going to talk about collision in detail. वैसे आपको मैं थोड़ा और याद दिला दूं कि कल आपको collision भी करा दिया गया था विदाउट collision इंट्रोड्यूस करे। मतलब आपसे collision का क्वेश्चन कल सॉल्व हो गया था जबकि आपने collision का टॉपिक पढ़ा भी नहीं था। यस एवरीवन, बट हाँ आज कुछ और collision में हम डिटेल में जाएंगे। सबसे पहले आपका चैनल है, आप इसके सितारे हैं, आपको ही सब्सक्राइब करना है। अपना चैनल हर कोई सब्सक्राइब करता है, एक नहीं दो नहीं जितने अकाउंट्स होते हैं घर में सभी के फोन ले लो, सबसे सब्सक्राइब कर दो, और साथ ही साथ बेल आइकन अपने फोन से दबा देना, वरना उनके फोन में नोटिफिकेशंस आ जाएंगे, है ना। अपने फोन पे डेफिनेटली बेल आइकन दबा दीजिए ताकि टाइम पे आपको सारे नोटिफिकेशंस क्लास के मिल जाए बेटा, कोई भी क्लास आपकी मिस ना हो पाए। T dot M E slash Unacademy NEET toppers, ये हमारे चैनल का लिंक है बच्चों, इसे भी आप ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। साथ ही साथ बेटा कई लोगों की तैयारी यूट्यूब पे ठीक ठाक चल रही है, कई लोगों की नहीं चल पा रही है, राइट। तो अगर आपकी तैयारी अच्छी नहीं हो पा रही है तो बहुत सारे उसके रीजंस हो सकते हैं अलग अलग। हो सकता है आप इंटरेक्ट नहीं कर पा रहे हो एजुकेटर के साथ, that is why. और हो सकता है आपके डाउट्स क्लियर नहीं हो रहे हैं, लाइव पोल्स नहीं मिल रहे, लीडर बोर्ड्स नहीं मिल रहे, तो फील नहीं आ पा रही, और डिस्ट्रैक्शन तो है ही, है ना, थोड़ा बहुत। तो बेटा अगर ये सब चीज़ों से आप ऊपर उठना चाहते हैं, तैयारी अपनी अच्छे लेवल पे करना चाहते हैं, तो अनअकैडमी सब्सक्रिप्शन आपकी बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा। लाइव क्लासेस मिलेंगी, इंटरैक्ट कर पाओगे एजुकेटर्स के साथ, लाइव पोल्स देख पाओगे, लीडर बोर्ड देख पाओगे, टेस्ट सीरीज होगी एनालिसिस के साथ साथ, और लाइव डाउट क्लियरिंग सेशन। तो आपको ऑलरेडी पता है कि हमारा एक बैच बेटा स्टार्ट हो चुका है, और इस बैच में सब कुछ आपको कराया जाएगा, लेकिन एक अलग तरीके से। फिजिक्स में जो तरीका है वो है फ्यूजन, है ना, डिफरेंट डिफरेंट टॉपिक्स का कॉम्बिनेशन। अभी हम कर रहे हैं इलेक्ट्रोस्टैटिक्स और ग्रेविटेशन, और आज ही डाउट क्लास हुई थी, आज सभी बच्चों ने डाउट्स पूछे थे और उनके डाउट्स मैंने क्लियर किए प्लस की क्लास पे। तो अगर आप भी ऐसी तैयारी चाहते हो जहां पे टीचर आपको पढ़ाए भी, डीपीपी भी दे, डीपीपी का सॉल्यूशन तो दे ही, उसके साथ ही साथ डाउट्स भी आपके क्लियर किए जाएं, तो definitely plus subscription is for you. Diwali के बाद प्लस सब्सक्रिप्शन की क्लासेस की स्पीड और ज़्यादा बढ़ जाएगी। बहुत ज़बरदस्त प्लान किया है नीट के बच्चों के लिए, और कोई बच्चा अगर बहुत अच्छे से स्कोर करना चाहता है नीट में बेटा, तो सब्सक्रिप्शन आपकी बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा, क्योंकि ये लास्ट के कुछ महीने बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। और क्योंकि अब सिर्फ कुछ महीने बचे हैं तो आप सिक्स मंथ्स का सब्सक्रिप्शन लेके पैसे भी बचा सकते हो, राइट? अगर आपने अभी तक सब्सक्रिप्शन नहीं लिया है तो तो सिक्स मंथ्स का सब्सक्रिप्शन सिर्फ और सिर्फ twenty five thousand two hundred rupees में है। आप सारे एजुकेटर्स के वीडियोस देख सकते हो प्लस के अंदर आने के बाद। आप फिजिक्स के लिए कोई भी टीचर देख सकते हैं, कोई भी टीचर बायोलॉजी के लिए, है ना, वैसे इस टीम को भी आप देख सकते हैं, यानी कि मैं, गरिमा मैम और वीटी सर भी होंगे वहाँ पे। तो डेफिनेटली आपको कोड क्या लगाना है, जीजी लाइव, मैक्सिमम डिस्काउंट आपको मिल जाएगा बेटा। वन ईयर का सब्सक्रिप्शन का भी ऑप्शन है थर्टी फोर थाउजेंड सिक्स फिफ्टी और फिफ्टी थाउजेंड फोर हंड्रेड। अब मान लो किसी बच्चे को लेना तो सिक्स मंथ्स है, मान लो उसने सिक्स मंथ्स का ही प्लान किया है अभी क्योंकि नीट हो जाएगा, लेकिन उसको पर्सनल अटेंशन चाहिए, उसको चाहिए कि कोई उसको स्टडी प्लानर्स भी देते जाए, एक्सपर्ट की गाइडलाइंस भी मिल जाए, टेस्ट एनालिसिस भी मिल जाए टाइम टाइम पे। तो बेटा आइकॉनिक में भी सिक्स मंथ्स का ऑप्शन है, थर्टी फोर थाउजेंड के आसपास का है। It is ten thousand costlier than this plus option, लेकिन हाँ आपको पर्सनल गाइडेंस भी मिल रही है। वन ईयर का भी ऑप्शन है, टू ईयर का भी ऑप्शन है, आफ्टर डिस्काउंट ये प्राइस हो जाएगा उसका, ठीक है बेटा। तो यहाँ पे भी जीजी लाइफ कोड आप लगा सकते हैं और सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं। ये लगता है गलत स्केड्यूल आज डल गया है, अरे ये तो दिसंबर का स्केड्यूल डल गया, चलो कोई बात नहीं, छोड़ो, इग्नोर मारो इसको, है ना। आज का जो स्केड्यूल है मैं आपको बता देता हूँ। आज हम लोग यहाँ पे करने वाले हैं collision, और ट्वेल्थ वाली क्लास में आज वन शॉट में इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स होगा बेटा, ईएम वेव्स होगा। कितने बजे? छह बजे, सिक्स पी एम ट्वेल्थ की क्लास इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स की होने वाली है। और चलिए तो फिर स्टार्ट कर लेते हैं, है ना, momentum and collision. आहा हा, न्यूटन्स क्रेडल बोलते हैं इसको, देखा है कभी? बहुत सुंदर और बहुत, है ना, बहुत भावुक सा दिखाई देता है। भावुक सही वर्ड है, गलत वर्ड है, चलो जो भी है जैसा भी है, बट देखने में बड़ा मजा आता है इसको, है ना, ऐसे चलता रहता है। यही तो collision है, यहाँ पे भी तो collision ही हो रहा है, है ना। तो अगर आप सभी को collision की फील चाहिए तो सिंपल सा रूल है इस क्लास का, तुम मुझे दिल दो मैं तुम्हें फील दूंगा। तो एक बार हर एक बच्चा जल्दी से दिल बना दे चैट बॉक्स में ढेर सारे, और फिर आपके गौरवाचार्य क्लास की स्टार्ट कर देंगे क्लास को, और बहुत जबरदस्त फील आपको मिल जाएगी इस पूरे के पूरे collision टॉपिक की, ठीक है। इलास्टिक, इनइलास्टिक, पार्शियली इलास्टिक, सब कुछ हो जाएगा फटाफट बेटा, कम ऑन। स्पेशल क्लास इस बार दिवाली की वजह से थोड़ा सा स्केड्यूल गड़बड़ा गया था, दिवाली के बाद पूरा ट्रैक पे आ जाएगा आपका स्पेशल क्लास, वेव्स भी होगा वहां पे, है ना। और एक और सवाल जो आजकल मुझे बहुत ज्यादा देखने को मिल रहा है, सर वर्टिकल सर्कुलर मोशन कब होगा, राइट, जो कि बच गया था, और मैग्नेटिज्म एंड मैटर में वो जो पार्ट बच गया था मैग्नेटिक मटेरियल्स वाला, वो कब होगा? ये सवाल आपके अगर मन में है बेटा तो ये जवाब मैं दे रहा हूँ, ये जवाब सब जगह फैला देना। तुम अगर कहीं पे कमेंट देखो ना और कोई पूछता है तुम्हारे गौरवाचार्य से कि सर वर्टिकल सर्कुलर मोशन कब होगा, मैग्नेटिज्म एंड मैटर पार्ट थ्री कब होगा, तो एक ही जवाब देना उनको, sixteenth of November. Sixteenth of November यानी कि मंडे। ये जो दिवाली के बाद वाला वीक जो नया शुरू होगा ना, उसमें आपके सारे बैकलॉग्स मैं खत्म कर रहा हूँ जो भी इस बैच के हैं। सिक्सटीन्थ ऑफ नवंबर को बेटा फोर पी एम को आपको मिल जाएगा सर्कुलर मोशन पार्ट थ्री, यानी कि वर्टिकल सर्कुलर मोशन, ठीक है। वर्टिकल सर्कुलर मोशन कब मिलेगा? सिक्सटीन नवंबर फोर पी एम को। और उसी दिन बेटा सिक्स पी एम को आपको मिल जाएगा magnetism and matter part three, जहां पे मैग्नेटिक मटेरियल्स होंगे, डायमैग्नेटिक, पैरामैग्नेटिक और फेरोमैग्नेटिक वाला पार्ट। क्लियर है? कोई परेशानी है? ओके सर, है ना पूजा? यस। रेणुका कह रही है आचार्य आप बताने का कष्ट करें कि आप कैसे हैं। <laughs> तो ये मुझे बताते हुए बड़ा कष्ट हो रहा है <laughs> कि मैं बहुत बढ़िया हूँ, कोई कष्ट वष्ट नहीं हो रहा है। I am good, I am good. आप लोग कैसे हैं? सिक्सटीन नवंबर कहा था, है ना? चलिए बहुत बढ़िया। तो स्टार्ट करते हैं बच्चों collision की कहानी। देखो collision पे जाने से पहले आपको इंपल्स के बारे में समझना पड़ेगा कि ये आखिर इंपल्स क्या होता है। आप में से हर एक बच्चे ने कभी ना कभी इंपल्स को जरूर फील किया होगा। कुछ बच्चों के पेरेंट्स बहुत सीधे साधे होते हैं तो वो अपने बच्चों को इंपल्स की फील नहीं दे पाते हैं, लेकिन पेरेंट्स नहीं देखते हैं तो कहीं ना कहीं तो इंपल्स की फील मिल ही जाती है, भाई बहन है ना, दोस्त, कहीं ना कहीं। तो मैं उस इंपल्स की बात कर रहा हूँ जो आपको गाल पे मिलता है, बहुत ज़बरदस्त वाला है ना। तो ये ऐसे आता है बिल्कुल हाई स्पीड में, ये मिला आपको इंपल्स। मिला है? सबको मिला है क्या? मुझे तो मिला है, मुझे पेरेंट्स से मिला है और कहीं से नहीं मिला, ठीक है। बहुत बहुत पहले की बात है। पहले क्या था ना, नाइन्टीज़ में बच्चे इतने अवेयर नहीं थे, सोशल मीडिया नहीं था, तो अवेयरनेस नहीं होती थी कि, कि मारना नहीं चाहिए, है ना। तो हम बोल नहीं पाते थे कुछ भी, हमें पता ही नहीं था, तो पड़ जाती थी हमें कई बार, तो पड़ी है बेटा, है ना, कोई बात नहीं, उससे सुधरे ही थे, ऐसा कुछ नहीं था, तो मिलता सभी को है। तो अगर ढेर सारा फोर्स, बहुत सारा फोर्स थोड़े से टाइम के लिए लगाया जाए तो उसको इम्पल्स कहते हैं। तो वही तो होता है, ढेर सारा फोर्स है ना, पूरा पीछे हाथ खींच के ऐसे, और थोड़े से टाइम के लिए चढ़ा, इसको बोलते हैं बेटा इम्पल्स, ठीक है। <laughs> ऐसा और कहाँ कहाँ देखते हो आप, जो लोग क्रिकेट खेलते होंगे या देखते होंगे, आपने देखा होगा, है ना, बॉल आती है, बॉलर ने बॉल डाली, इधर आपने बैट से उसको फटाक से हिट कर दिया, तो ढेर सारा फोर्स छोटे से टाइम इंटरवल के लिए लगाया गया। ऐसे फोर्सेस को हम लोग क्या कहते हैं बेटा, इंपल्सिव फोर्सेस कहते हैं। अगर कभी मिला है इंपल्सिव फोर्स तो है ना, बहुत अच्छी बात है, नहीं मिला तो वेट करो, कभी ना कभी तो मिल ही जाएगा, अभी तो पूरी लाइफ पड़ी है यार, है ना। कोई बात नहीं, पेरेंट्स से नहीं मिला तो कहीं और से मिल जाएगा तुम्हें, क्या कहते हो, है ना।
हाँ खैर एनीवेज, तो इंपल्सिव, इंपल्सिव फोर्स क्या होता है? छोटा सा फोर्स, मतलब बहुत बड़ा फोर्स छोटे से टाइम के लिए जब लगता है तो बोलते हैं, ठीक है। अब, अब हमने एक चीज पढ़ी थी बेटा, हमने एक चीज पढ़ी थी कि ये जो फोर्स होता है that can be given by dp by dt, है ना। तो यहां से आप ऐसा भी तो कह सकते हो ना, F into D T is equal to D P. अब क्योंकि ये छोटा सा टाइम है, छोटे से टाइम पे लगने वाला फोर्स है, इसको अगर आप इंटीग्रेट करोगे तो इसी चीज को हम कहते हैं impulse, F into D T. F into D T को हम क्या कहते हैं बेटा? इंपल्स। कौन बताएगा इंपल्स की यूनिट क्या होती है? इंपल्स की यूनिट होती है बेटा, देखो फोर्स की यूनिट होती है न्यूटन, है ना, इंपल्सिव फोर्स को एफ लिख लिया हमने, और इनटू टाइम है तो newton second is the unit of impulsive force. Feel आ रही है? न्यूटन सेकेंड, है ना? हाँ बहुत बढ़िया। सर प्राइवेट वीडियो कब अपलोड होगी? कौन सी वीडियो प्राइवेट हो गई है हमारी? Nation wants to know, Gauravacharya की कौन सी वीडियो प्राइवेट हो गई बेटा? ऐसी तो कोई वीडियो नहीं है जो प्राइवेट हो गई है, नहीं होनी चाहिए ऐसी कोई वीडियो। हाँ सब कुछ सही है, न्यूटन सेकेंड है ना, कोई परेशानी तो नहीं है? हाँ newton second, newton second is the unit of impulse. अच्छा वो तो ठीक है सर, ये आपका इंपल्स हो गया, ठीक है। ये राइट हैंड साइड में क्या आ रहा है? DP, change in momentum. Right hand side में क्या आ रहा है बेटा? डीपी, यानी कि चेंज इन momentum. तो ये जो इक्वेशन यहाँ पे लिखा है ना, इसको हम बोलते हैं impulse momentum theorem. Impulse momentum theorem, जो कि ये बताता है कि किसी भी पार्टिकल में लगने वाला इंपल्स उसके चेंज इन momentum के बराबर होता है। किसी भी पार्टिकल पे लगने वाला इंपल्स बेटा किसके बराबर होता है? चेंज इन momentum के बराबर होता है। Please remember this, please remember this बेटा, किसी भी पार्टिकल पे लगने वाला इंपल्स उसके चेंज इन momentum के बराबर होगा। Please write it down somewhere, please write it down बेटा समवेयर, फिर हम आगे बढ़ जाते हैं। देख रहे हो ना, F D T is the impulse, force into small time, और ये किसके बराबर आ रहा है? चेंज इन momentum के बराबर आ रहा है। अब आप पूछेंगे सर इसमें कैसे कैसे क्वेश्चंस आते हैं, तो आओ आओ मैं तुम्हें सिखाता हूँ कैसे कैसे क्वेश्चंस आते हैं। देखो मान लो ऐसा कुछ इक्वेशन आपको गिवन है, ठीक, ऐसा कोई मान लो आपको ग्राफ गिवन है, इस एक्सेस में फोर्स है बेटा, इस एक्सेस में टाइम है, ठीक है, इस एक्सेस में फोर्स है, इस एक्सेस में टाइम है, और ये ग्राफ बहुत प्यारा सा है, ऐसा कुछ दिखाई देता है, ऐसा कुछ दिखाई देता है, देख रहे हो। यहाँ पे टाइम की वैल्यू है लेट से टू सेकेंड, और यहाँ पे मान लो फोर्स की वैल्यू बेटा टेन न्यूटन, ठीक है, टेन न्यूटन और टू सेकेंड। ध्यान से सुनना, कौन सा ग्राफ गिवन है बेटा? फोर्स वर्सेस टाइम का ग्राफ गिवन है। आपको बोला गया कि एक पार्टिकल है जिसका मास वन के जी है, वन के जी है, इनिशियल स्पीड बेटा इसकी लेट से टू मीटर पर सेकेंड है, ठीक है, तो फाइंड फाइनल स्पीड, क्या पूछा गया? फाइंड फाइनल स्पीड। आहा हा, जबरदस्त क्वेश्चन, देख रहे हो।
अब देखो क्या क्या गिवन है आपके पास। एक चीज जो गिवन है वो है फोर्स और टाइम का ग्राफ, ओके। दूसरी चीज जो गिवन है वो है मास और इनिशियल वेलोसिटी, और पूछा गया है फाइनल वेलोसिटी। पता है क्या करोगे? इंपल्स momentum इक्वेशन लगाओगे। अब ध्यान से सुनना, ये जो इंटीग्रल एफ डी टी लिखा है बेटा, इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है area under the graph when the graph is between force and time. अरे ऐसा ही तो होता है नमूनों। अगर आपने y और x का ग्राफ बनाया बेटा, प्यारे प्यारे नमूनों, प्यारे प्यारे मासूम नमूनों, y और x का ग्राफ अगर बनाया तो इंटीग्रेशन y dx ही तो एरिया होता है। तो अगर f और t का ग्राफ बनाया जाए तो इंटीग्रल एफ डी टी ही तो एरिया होगा बेटा, इंटीग्रल एफ डी टी ही तो एरिया होगा। एरिया निकालो सबसे पहले, एरिया क्या आ जाएगा? Half into base into height, तो half into two into ten, answer आएगा टेन। सभी का एरिया टेन आया, सभी का एरिया टेन आया। यही टेन जो है वो इंपल्स है, तो इंपल्स की वैल्यू टेन हो गई। यही तो इंटीग्रल एफ डी टी है, तो यही इंपल्स हो गया, टेन हो गया। Equal to change in momentum, यानी कि फाइनल momentum, यानी कि mass into final velocity minus initial velocity. अरे बेटा चेंज इन momentum मतलब क्या? Final velocity minus initial velocity, है ना, into mass, M V minus M V, ऐसा कुछ, ठीक है। अब यहां से निकाल लो तो ये आ जाएगा टेन डिवाइडेड बाई मास तो वन है, equal to V final minus V initial. V initial बेटा टू है, तो आपका आंसर आ जाएगा ट्वेल्व। और मैंने देखा था कि बहुत सारे बच्चों ने आंसर दिया था ट्वेल्व, तो बहुत बहुत बधाइयां आप सभी को। गुड जॉब बेटा, गुड जॉब। फील आ गई कैसा क्वेश्चंस आ सकते हैं, किस तरीके के क्वेश्चंस आ सकते हैं इंपल्स momentum थ्योरम पे। अगर फील आ गई है तो नोट it down. फिर आगे बढ़ते हैं बेटा, collision की स्टार्ट करते हैं। कम ऑन एवरीवन, बहुत जबरदस्त चीज है, देख रहे हो, हम्म, है ना? अरे सही है क्या? बिल्कुल सही है, बहुत बढ़िया, मजा आ गया, फील आ गई। थोड़े दिल दिखाओ, ऐसे नहीं काम चलेगा, एनर्जी कम नहीं होनी चाहिए। अगर टीचर के अंदर एनर्जी कम नहीं है तो बच्चों के अंदर एनर्जी कैसे कम हो सकती है बेटा? ये कितनी बड़ी नाइंसाफी है यार, इतनी बड़ी नाइंसाफी नहीं चलेगी, नहीं चलेगी। फटाफट थोड़ी एनर्जी दिखाइए, जोश दिखाइए, फिर हम आगे बढ़ते हैं, ठीक है? यस, बहुत बढ़िया। और सेशन को लाइक करो, सेशन को लाइक करो फटाफट। तो अब बताओ, अब अगर इसको मेरे को कंक्लूड करना है आसान भाषा में, अगर मुझे इसे कंक्लूड करना है तो मैं क्या बोलूंगा पता है तुम्हें? मैं बोलूंगा अगर तुम्हें बेटा ग्राफ गिवन है फोर्स वर्सेस टाइम का, तो अगर आप इसका एरिया निकाल लेते हो, if you calculate area under the graph, तो ये आपको क्या देता है? ये देता है आपको इंपल्स, ठीक है, इंपल्स देता है। Whether impulse is given by integral F D T, और यही आपको बताता है चेंज इन momentum. तो चेंज इन momentum भी यहीं से मिल जाता है, ठीक है। स्क्रीनशॉट ले लो, आगे बढ़ो, स्क्रीनशॉट ले लो, आगे बढ़ो, ठीक है। अब देखो बेटा collision की बात करते हैं। देखो मान लो एक पार्टिकल यहाँ पे है, फोर मीटर पर सेकंड से आगे जा रहा था, यहाँ पे दूसरा पार्टिकल मिला जो कि नमूना वन मीटर पर सेकंड से आगे जा रहा था। ये पार्टिकल इससे जाके टकराया, ये पार्टिकल इससे जाके टकराया। तो बेटा सोचो इसने उस पर थप्पड़ लगाया, चटाक, है ना। और अगर थप्पड़ आप लगाओगे तो आपके हाथ में भी तो दर्द होता है, मतलब इसने भी उस पर फोर्स लगाया, इक्वल एंड अपोजिट, है ना। तो इसका मतलब ये हुआ कि इसका जो इंपल्स इस पे लग रहा है, इस वाले पे, वो इधर है, इसको हम एन कह लेते हैं, ठीक है। बहुत बड़ा फोर्स छोटे से टाइम के लिए इधर लग रहा है और ये इस पे इंपल्स इधर लगाएगा। What is the net impulse acting on the system? Net impulse कितना हो रहा है, नेट इंपल्सिव फोर्स कितना लग रहा है यहाँ पे, जीरो। और अगर नेट इंपल्सिव फोर्स जीरो है तो लेफ्ट हैंड साइड जीरो हो गया और राइट हैंड साइड में क्या था, चेंज इन momentum, ओहो चेंज इन momentum जीरो हो गया। इसका मतलब P initial equal to P final है। अरे सर ये तो आपने फिर से फील करा दिया कि भैया collision में momentum कंजर्व होगा, इंपल्स से भी फील करा दिया सर ने। अरे वाह, बिल्कुल सही सर, बहुत बढ़िया, क्या तो लॉजिक लगा रहे हो सर आप, मतलब मजा आ गया। इंपल्स जो होता है, total impulse is equal to change in momentum. यहां तो नेट इंपल्सिव फोर्स ही जीरो हो गया, और अगर नेट इंपल्सिव फोर्स जीरो हो गया तो चेंज इन momentum जीरो हो जाएगा, चेंज इन momentum जीरो हो जाएगा तो momentum कंजर्व हो जाएगा। तो ये एक और तरीका है समझने का कि भैया collision में हमेशा momentum कंजर्व होगा। अब यहां पे चाहे वो इलास्टिक collision हो, चाहे वो इनइलास्टिक हो, चाहे वो पार्शियली इनइलास्टिक हो, चाहे जैसा भी collision हो, हमेशा momentum कंजर्व होगा। प्लीज अपने दिमाग में ये बात डाल दो, हमेशा momentum कंजर्व होगा, क्योंकि collision हुआ इसका मतलब जो फोर्स आगे वही फोर्स पीछे, net impulsive force zero, momentum is conserved. बेटा ये फील आती है सभी को? अगर इलास्टिक है तो momentum कंजर्व करोगे, करोगे, इनइलास्टिक है तो भी करोगे, पार्शियली इलास्टिक है तो भी करोगे, हर collision में कंजर्व होगा। और हाँ, ये भी याद रखना कि ये जो momentum कंजर्व होता है ना, वो अलोंग the line joining होता है, है ना। ये अलोंग the line joining, जहां पे इंपैक्ट हुआ है उस लाइन के अलोंग momentum कंजर्व होता है। देख रहे हो, इसके अलोंग momentum कंजर्व है बेटा। फील आ गई है क्या सभी को? यस, चलिए बहुत बढ़िया। अब कहानी की शुरुआत करते हैं। तो जैसा कि सर ने बताया कि collision दो टाइप के होते हैं, ये हेड ऑन होता है और एक ऑब्लिक होता है। सबसे पहले तो हेड ऑन का क्या मतलब होता है? डायरेक्ट जाके टकरा गए। आप सोचो, आप ऐसे कहीं मार्केट में चल रहे हो, है ना, जैसे कुछ बिजी मार्केट का नाम ले लो, दिल्ली कनॉट प्लेस, है ना, कोई गया दिल्ली के कनॉट प्लेस? काफी सही माहौल होता है। तो आप ऐसे चल रहे हो, सीधा सीधा चलते जा रहे हो और इधर देख रहे हो, है ना, और आपको पता ही नहीं चला कि सामने कोई था, और उससे जाके एकदम सीधा टकरा गए आप, सीधा टकरा गए, तो हेड ऑन collision है, है ना। अब डिपेंड करेगा कि जिससे टकराए वो तुम्हारी कितनी पिटाई करता है, है ना। खैर वो तो अलग बात है, लेकिन हाँ, आप सीधा सीधा जाके ऐसे टकरा गए। और कई बार टकराना थोड़ा अजीब सा होता है, थोड़ा सा रोमांटिक, है ना। तो आप ऐसे चल रहे हो लेकिन सिर्फ शोल्डर से शोल्डर ऐसे टकराया, बस इतना सा, तो वो ऑब्लिक collision है। हेड ऑन कहाँ हुआ? हेड ऑन का मतलब आप सीधा जाके किसी से टकरा गए, और ऑब्लिक का मतलब ऐसे साइड से उई ऐसे करके टकराए, है ना। तो यहाँ पे अगर हेड ऑन का मैं डायग्राम बनाऊं तो ऐसा कुछ बनेगा। देखो, ये एक पार्टिकल, ये दूसरा पार्टिकल, ये भाई साहब इधर जा रहे हैं, ये भाई साहब इधर जा रहे हैं, टकरा गए दोनों। ये हेड ऑन है बिल्कुल, सेंटर टू सेंटर जो आप लाइन ज्वाइन करोगे उसी डायरेक्शन में collision हुआ है, ठीक है। ये हेड ऑन है, इसमें ज्यादा पिटाई हो सकती है तुम्हारी।
ऑब्लिक में तो तुम फिर भी ये बोल के निकल सकते हो अरे सॉरी सॉरी मैंने देखा नहीं था। हेड ऑन में कैसे बोलोगे देखा नहीं था, इतना बड़ा इंसान तुम्हें दिखाई नहीं देता, सीधा जाके टकरा गया, मतलब है पुलिस के पास चलेंगे अब, ऐसा कुछ हो जाएगा तुम्हारे साथ, है ना। अब बेटा देखो ये मान लो ये भाई साहब ऐसे जा रहे हैं, ठीक है, और यहाँ से एक दूसरे भाई साहब इधर जा रहे हैं। अब ये थोड़ा इनके बीच में ऑफसेट है, अगर आप देखोगे तो वो लाइन, मतलब एक ही लाइन पे नहीं जा रहे, थोड़ा है ना हट के जा रहे हैं। अब जब ये टकराएंगे ना बेटा तो सिचुएशन कुछ ऐसी बनेगी, ये देखो हो गया collision, बात समझ रहे हो, ऐसी कुछ सिचुएशन बनेगी। हालांकि इसकी स्पीड इस तरफ थी, इसकी स्पीड इस तरफ थी, लेकिन collision ऐसा कुछ हुआ, collision ऐसा कुछ हुआ। तो हम क्या बोलते हैं, इसका जो सेंटर होगा, इसका जो सेंटर होगा ना, ये है अपना लाइन ऑफ collision. ये क्या है बेटा, लाइन ऑफ collision. और यहाँ पे momentum कंजर्व होगा। यहाँ पे क्या कंजर्व होगा बेटा, momentum कंजर्व होगा। अब तुम सोच रहे होगे कि सर का जहां मन करता है वहां momentum conservation बोल देते हैं। पहले बोल रहे थे इस लाइन के अलोंग momentum कंजर्व होगा, अब बोलते हैं इस लाइन के अलोंग momentum कंजर्व होगा। क्यों सर ऐसा बोल रहे हैं, सुनो ध्यान से। जो इन दोनों के बीच में बेटा नॉर्मल फोर्स लगेगा, नॉर्मल फोर्स वो क्या ऐसे लगेगा, एक पे इधर, आहा, एक पे इधर, उहू, समझ रहे हो, एक पे इधर और एक पे इधर। तो बेटा इसी डायरेक्शन में तो नेट इंपल्स जीरो हो रहा है, इसी डायरेक्शन में तो नेट इंपल्स जीरो हो रहा है, और नेट इंपल्स फोर्स जीरो होने का मतलब उसी डायरेक्शन में momentum conservation होगा, तो हम इसी डायरेक्शन में momentum को कंजर्व करेंगे। समझ में आ रही है बात? इसी डायरेक्शन में हम क्या लिख दिया मैंने, momentum को कंजर्व करेंगे, ठीक है। इस पे एक बहुत जबरदस्त क्वेश्चन ऑब्लिक के ऊपर मैं तुमको कहां पे कराऊंगा पता है, डीपीपी डिस्कशन में कराऊंगा, ठीक है। तो आप ध्यान में रखना कि ये क्वेश्चन आपको डीपीपी में देखने को मिलेगा जब मैं आपको momentum collision का क्वेश्चन दूंगा तो। तो ऑब्लिक collision का सिर्फ एक या मैक्सिमम दो क्वेश्चन जरूरी है, इतने में आपको पूरी फील आ जाती है। वैसे ऑब्लिक collision पूछते कम है आपके एग्जाम में, नीट में पूछा ही नहीं है बल्कि, ऐसा कह लो आप, ठीक है। लेकिन फिर भी हम इसको करेंगे अपने कॉन्फिडेंस को बूस्ट करने के लिए, ठीक है बेटा, क्योंकि फिर बच्चों के मन में रह जाता है कि अरे सर ऑब्लिक नहीं हो पाया, ऑब्लिक हो जाता तो फील थोड़ी अच्छी वाली आ जाती। तो बेसिक आइडिया मिल गया आपको कि अगर ऑब्लिक collision दिख गया कभी तो करना क्या है, along the line of collision हमें momentum को कंजर्व करना होता है। कर लेंगे जब दिख जाएगा। इसको अभी बोल दो, इसको धमका दो बेटा, सर की तरफ से इसको थोड़ा धमका दो जरा, देख लेंगे, बोल दो एक बार, सब लोग लिख दो चैट बॉक्स में, दिख जाइयो बस तू अगली बार, बस तू दिख जाइयो, देख लेंगे, बोल दो बेटा, ठीक है। हाँ, अब आ जाते हैं इस पे, हेड ऑन पे अपन ज्यादा फोकस करते हैं फिलहाल के लिए, देख लेंगे ना इसको, है ना, बहुत बढ़िया। What is DPP? आहा, इस डाउट का मैं वेट कर रहा था काफी दिनों से, कोई मुझसे पूछे कि ये डीपीपी क्या है। हाँ <laughs> इसका मतलब है डेली पेट पे लात, है ना? अरे नमूनो, इसका मतलब है डेली प्रैक्टिस पेपर। ये मिलता है तुमको फिजिक्स में, मैं तुम्हें डीपीपी देता हूँ, प्रैक्टिस पेपर्स देता हूँ। हाँ वैसे तो उसका नाम डीपीपी मतलब डेली प्रैक्टिस पेपर है, बट आजकल मैं डेली नहीं दे पाता, एक बार में पूरे चैप्टर्स के क्वेश्चंस दे देता हूँ तुम्हें, ठीक है, एक बार में सारे के सारे, ठीक है। अब अब जो कोई मुझसे पूछेगा कि डीपीपी क्या है, उसको मैं मारूंगा डेली पेट पे लात, ठीक है। खैर मजाक कर रहा हूँ, ऐसा ऐसा थोड़ी ना करूंगा, मेरे मासूम से प्यारे प्यारे से बच्चे हैं। नहीं नहीं सर, ऐसा तो बोलना भी पाप है, आप डुबकी लगाओ गंगा में। अभी अभी भी देखो बेटा, फील के गंगा बहा के मैं खुद उसमें डुबकी लगाऊंगा, ये पाप धोऊंगा मैं। ऐसा कैसे बोल दिया मैंने अपने प्यारे प्यारे मासूम से बच्चों को। अब आ जाओ बेटा यहाँ पे हेड ऑन collision पढ़ते हैं बच्चों, ठीक है। हेड ऑन collision का लॉजिक समझ में आ गया आपको, है ना? ऐसे बढ़िया लाइन टू लाइन बढ़िया collision होता है। इसमें भी ना अलग अलग टाइप के collision होते हैं। एक होता है इलास्टिक collision. कैसा collision बेटा? Elastic collision. वैसे तो दुनिया में कोई भी collision परफेक्टली इलास्टिक नहीं है, लेकिन है ना, पढ़ने के लिए पढ़ लेते हैं हम लोग, आइडियल केस है कह लो आप। और दूसरा होता है इनइलास्टिक collision. इनइलास्टिक collision में भी दो टाइप्स हैं बेटा, परफेक्टली इनइलास्टिक और पार्शियली इनइलास्टिक, दो टाइप के हैं, ठीक है। एक एक करके मैं आपको सारा एक एक करके समझाता जाता हूं, ठीक है बेटा। देखो इलास्टिक collision ऐसा collision है जिसमें कोई एनर्जी का लॉस नहीं होता, एनर्जी का लॉस नहीं होता। देखो collision में जनरली क्या होता है ना, जब दो चीजें ऐसे जाके एक दूसरे से टकराती हैं, देखो ये दोनों चीजें ऐसे जा रही हैं, एक दूसरे से अभी टकराएंगी, ठीक है। टकराने के बाद क्या होता है बेटा, उनका शेप रीगेन हो जाता है, ठीक है। मैं आपको एक collision करके अभी दिखाता हूँ, ठीक है बेटा। मेरे पास कुछ है collision करके दिखाने के लिए, मैं आपको अभी तुरंत collision करके इसका दिखाता हूँ, आपको आइडिया देता हूँ, ठीक है। अरे यार ये ड्रॉर नहीं खुल रहा, एक सेकेंड बेटा, एक सेकेंड बच्चों। हाँ ये देखो collision, collision का लाइव एग्जाम्पल, ठीक है। देखो बेटा ये एक बॉल है ना, और ये एक बॉल, देखो बढ़िया स्माइल करता हुआ नाइस बॉल है ना बेटा, चलो बहुत बढ़िया। ये दोनों इधर से आते हैं, है ना, हेड ऑन collision करेंगे देखना, ये बढ़िया इधर से आते हैं, हेड ऑन collision होने वाला है, बहुत बहुत ज़्यादा स्माइल है पहले, अभी सैडनेस में बदल जाएगी थोड़ी देर बाद। ये आते हैं आते हैं आते हैं आते हैं, ऐसे टकराते हैं, टकराने के बाद इनका शेप थोड़ा बिगड़ जाएगा, देख रहे हो शेप बिगड़ गया, शेप बिगड़ गया मतलब वो पहले तो परफेक्टली हेमिस्फीयर टाइप थे ऐसे, टकराने के बाद इनका शेप बिगड़ जाता है थोड़े सेकंड्स के लिए। इसको हम बोलते हैं डिफॉर्मेशन। क्या बोलते हैं बेटा इसको हम? डिफॉर्मेशन। चपटा हो गया, उसका चेहरा चपटा हो गया, बहुत हंस रहा था वो, है ना, इसीलिए हुआ इसके साथ। कर्मा है, कर्मा का असर है बेटा सब कुछ। देखो ये बढ़िया ऐसे चल रहा था, कहानी ऐसे चल रही थी, अचानक से शेप इसका बिगड़ गया, शेप बिगड़ गया, इसको हम बोलते हैं डिफॉर्मेशन। अब डिफॉर्मेशन तो हर collision में होगा, लेकिन अगर वो इलास्टिक collision है ना तो परफेक्ट रिफॉर्मेशन भी हो जाएगा। समझो डिफॉर्मेशन रिफॉर्मेशन, ये डिफॉर्मेशन हो गया है अभी। डिफॉर्मेशन मतलब शेप बिगड़ चुका है। अब ये जैसे ही हटेंगे एक दूसरे से, है ना, देखो ये collision हुआ, अभी ऐसे हटे, देखो उसी शेप में आ गए वापस, आ गए वापस। तो अगर शेप को रीगेन कर लिया जाए पूरी तरीके से तो वो इलास्टिक collision कहलाता है। यहाँ पे अगर मतलब एक, एक तरीके से एग्जांपल ले लिया जाए तो एक तरीके से हम बोल सकते हैं अगर शेप रीगेन हो रहा है तो उस लिमिट में वो इलास्टिक collision है। Are you live? ये डाउट आ गया अभिलिप्सा जी जी सर का बच्चा, हाँ ये डाउट आ गया। ये डाउट मुझे सताता है, हॉन्ट करता है, हर रात मुझे सपने में सुनाई देती है, है ना चीज़ें। मेरे घर वाले मुझसे परेशान हो गए। मैं अचानक सोए सोए ऐसे अचानक से यूं उठ जाता हूँ बिस्तर पे और फिर कहता हूँ हाँ yes I am live, I am live, I am live. घर वाले बोलते हैं फिर से इसका शुरू हो गया, इसके बच्चे फिर से इससे सपने में पूछ रहे हैं sir are you live, are you live, फिर से उठ के जवाब दे रहा है सभी को। बट क्या करें, बच्चों का प्यार है, है ना। आपको सपनों में वही चीज़ें तो दिखती हैं जो दिन भर आप, आप जिन चीज़ों से गुजरते हो वही चीज़ें, है ना। तो मुझे लगता है कि हमेशा बच्चों को ये पता रहना चाहिए कि यस I am live, है ना। इलास्टिक collision का लॉजिक समझ में आया? परफेक्टली शेप को रीगेन कर लेता है पार्टिकल आफ्टर इलास्टिक collision, बढ़िया से रीगेन कर लेता है, ठीक है। अच्छा अब सोचो कभी वो घर पे जब है ना मम्मियाँ रोटी बना रही होती हैं, मैं तो ये बहुत करता था, जब रोटी बन रही होती है तो वो जो आटा होता है ना उसमें से छोटा सा एक बॉल निकाल लिया करता था, बढ़िया छोटा सा, उसको बढ़िया बॉल बनाता था ऐसे, है ना, मस्त सा बॉल बन गया, और फिर उसको फेंका करता था दीवार पे। मतलब कुछ भी कर सकते हैं आप उसके साथ, वैसे दीवार पे फेंकना, कुछ भी करना। मैं तो उसकी छिपकली भी बना देता था, it it really looked like छिपकली, क्योंकि कलर भी वैसा ही होता है। और फिर मम्मी को ही डरा देता था, तभी तो इम्पल्स बहुत मिला है मुझे, समझ पा रहे हो ना, फील कर पा रहे हो ना। हाँ तो यस, उसका अगर आप गोला बनाओ, इमेजिन करो उस आटे का, और उसको फेंको दीवार पे, तो क्या वो इलास्टिक होगा? ऐसा होगा कि आटे का शेप पहले ऐसे चपटा और फिर वो रीगेन कर ले? ऐसा तो कोई आटा नहीं खाते ना आप। किस चक्की का आटा खाते हैं आप? जिस भी चक्की का आटा खाते हैं उसमें परमानेंट डिफॉर्मेशन हो जाता है बेटा, परमानेंट डिफॉर्मेशन, कुछ भी रीगेन नहीं करता वो, है ना, उसका शेप पूरी तरह से बिगड़ जाता है, राइट। तो वो कहलाता है बेटा परफेक्टली इनइलास्टिक collision. शेप जो बिगड़ा वो बिगड़ा, वापस नहीं आ रहा, बिल्कुल भी वापस नहीं आ रहा, बिगड़ गया शेप बेचारे का। आटा, आटे का गोला थोड़ा गीला, मारो दीवार पे, बिगड़ गया शेप, वापस नहीं आ सकता वो जब तक आप उसको फिर से पकड़ के शेप में ना लाएं, राइट। तो वो परफेक्टली इनइलास्टिक है। और पार्शियली इनइलास्टिक क्या होगा ये आप खुद ही सोच पाओगे। देखो ये इन दोनों के बीच का कंडीशन है, यहाँ पे सारा रिफॉर्मेशन हो जाता है, पूरा शेप रीगेन हो जाता है, यहाँ पे बिल्कुल भी शेप रीगेन नहीं होता, और यहाँ पे थोड़ा सा शेप रीगेन हो जाता है, मतलब थोड़ा सा परमानेंट डिफॉर्मेशन और थोड़ा सा शेप रीगेन, ये बीच का केस है, दोनों चीजें होती है यहाँ पे, इसलिए हम इसको पार्शियली इनइलास्टिक कहते हैं। बताओ दोनों की फील आ गई है, बल्कि तीनों की फील आ गई है क्या? इसमें सारा का सारा शेप रीगेन हो जाएगा, इसमें कुछ भी शेप रीगेन नहीं होगा, गया वो पूरा डिफॉर्म हो गया। और यहाँ पे थोड़ा सा रीगेन हो जाता है, यहाँ पे पूरा रीगेन, बिल्कुल भी रीगेन नहीं होता, यहाँ पे थोड़ा सा रीगेन हो जाता है। तीनों की फील आ गई बेटा, है ना? चलिए बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, प्यारे प्यारे बच्चे हैं, सब समझ जाते हैं। तो yes, it is the collision in which bodies regain their original shape, ठीक है, नोट्स के फॉर्म में, परफेक्टली इनइलास्टिक। अच्छा, ये जो परफेक्टली इनइलास्टिक वाला है, एक और चीज मैं आपका बता दूं, आपको बता दूं यहाँ पे कि जब line to line central impact होता है ना बेटा परफेक्टली इनइलास्टिक में, तो बॉडीज आपस में चिपक जाती हैं, डिफॉर्म होके एक बन जाती हैं और साथ में मूव करने लग जाती हैं। देख रहे हो, परफेक्टली इनइलास्टिक में वापस नहीं आती वो। जैसे देखो, इन दोनों का अगर इलास्टिक collision होगा, है ना, तो ये टकरा के ऐसे वापस हो जाएंगे, समझ रहे हो ना, ऐसे टकराएंगे और वापस। लेकिन अगर इनइलास्टिक हुआ तो क्या होगा पता है, ये ऐसे जा रहे हैं, जा रहे हैं, जा रहे हैं, टकराए, अब साथ में जाएंगे, साथ निभाना साथिया हो जाएगा, है ना। देख रहे हो, ये देखो ऐसे टकराए वापस चले गए, इलास्टिक में ऐसा होता है। इनइलास्टिक में ये टकराएंगे और डिफॉर्मेशन हो गया ना इनका, तो ये एक बॉडी की तरह बढ़िया डिफॉर्म हो जाएंगे ऐसे। ये देख रहे हो, ये देखो, ये देखो डिफॉर्म हो गया, ये लो। अब ये भाई साहब दोनों नमूने मिलके आगे जा रहे हैं बिल्कुल, है ना। चलिए बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया सर। और इसमें क्या होता है, पार्शियली में bodies move independently but their shape gets deformed. इसमें थोड़ा डिफॉर्मेशन भी होता है और थोड़ा वो रीगेन भी कर लेते हैं। मूव तो अलग अलग करते हैं बट चोट तो लगी है तो थोड़ा डिफॉर्मेशन तो होता है उनका। ठीक है बेटा, चलिए बहुत बढ़िया। अब आगे बढ़ने से पहले मैं आपको थोड़ा सा collision में, है ना, चीजें थोड़ी सी और क्लियर कर देता हूं। जब भी आप देखोगे u1 और u2, तो u का मतलब होगा इनिशियल स्पीड। U का मतलब क्या होगा बेटा, इनिशियल स्पीड। और अगर आपको v दिख जाए तो v का क्या मतलब होगा, फाइनल स्पीड। ये आप एंशिएंट सिविलाइजेशन से, काइनेमेटिक्स के चैप्टर से सीखते आ रहे हो। गुरुकुल में आपको पहली बार सिखाया गया था बरगद के पेड़ के नीचे कि u का मतलब इनिशियल स्पीड होता है और v का मतलब फाइनल। तो वही नोटेशन हम आज भी यूज कर रहे हैं बेटा, इतने सालों के बाद भी हम वही नोटेशन यूज करते हैं। तो ये इनिशियल स्पीड पहले वाले पार्टिकल की है, वन का क्या मतलब है, पहला पार्टिकल, और ये इनिशियल स्पीड दूसरे पार्टिकल की है। बेटा collision के लिए क्या ये होना जरूरी है u1 greater than u2? खुद सोचो, स्वयं विचार करिए कि अगर u1 greater than u2 नहीं है, मान लो ये फास्ट चल रहा है और ये स्लो चल रहा है, क्या collision होगा कभी भी? नहीं, ये भाई साहब निकल लेंगे अपना चुपचाप, ये पीछे पीछे आते रहेंगे कम स्पीड से। अरे पार्टिकल कहाँ है, collision क्यों नहीं हो पा रहा? collision नहीं हो पा रहा क्योंकि तुम्हारी वेलोसिटी कम है। जिस नमूने के साथ तुमको collision करना था वो तो कहीं पहुंच चुका है ऑलरेडी, तुम उसको छू भी नहीं सकते अब, collision की तो बात ही छोड़ दो। इसलिए बेटा इसको फास्ट चलना पड़ेगा, इसको स्लो। तो u1 greater than u2 लिखा है यहाँ पे। हालांकि यहाँ पे जो चीज लिखी है ये होना जरूरी नहीं है कि v2 हमेशा ग्रेटर देन v1 हो, इन जनरल बोल लिया जाता है, बट कुछ भी हो सकता है। collision के बाद दोनों बराबर भी तो हो सकते हैं, हो सकते नहीं हो सकते, दोनों बराबर भी हो सकते हैं, कुछ भी हो सकता है, छोड़ो उसको, ठीक है। तो यस, इतना याद रखो कि पहले पार्टिकल की इनिशियल वेलोसिटी u1 पहले पार्टिकल की फाइनल वेलोसिटी v1, ठीक है बेटा, दूसरे पार्टिकल की, दूसरे पार्टिकल की initial velocity u2, final velocity v2, ठीक है। अब मैं जो डिफाइन करने वाला हूं यहां पे वो बहुत इंपॉर्टेंट है और जो आपके collision के पूरे के पूरे टॉपिक को इतना आसान कर देगा कि आप बड़ी आसानी से कोई भी क्वेश्चन सॉल्व कर पाओगे। कर दूं आसान? देखो मैं सच बताऊं तो यहाँ पे कुछ बच्चे प्रेफर करते हैं, एक फॉर्मूला होता है जो डायरेक्ट उसको याद करना। मैं आपको पहले वो फॉर्मूला दिखा दूं, पहले फॉर्मूला दिखा देता हूं, पहले मैं आपको जल्दी से एक बार वो फॉर्मूला दिखा देता हूं। ये वो घटिया फॉर्मूला है, देख रहे हो। इनिशियल वेलोसिटी दोनों ब्लॉक्स की गिवन रहेगी, फाइनल वेलोसिटी निकालने का ये एक फॉर्मूला है। सोचो इसको याद करना इतना आसान है क्या बेटा? M one minus M two upon M one plus M two into V one. V one यानी कि इनिशियल वेलोसिटी है, यहाँ पे, यहाँ पे यू नहीं यूज किया, ठीक है। We dash को फाइनल बोला है, वी को इनिशियल बोला है। चलो छोड़ो, क्या फर्क पड़ता है उससे। इतना लंबा फॉर्मूला और इतना लंबा फॉर्मूला यहाँ पे भी। मैं आपको तरीका सिखाता हूँ। अगर आप सभी को तरीका चाहिए कि जिससे आप बड़ी आसानी से कोई भी क्वेश्चन सॉल्व कर लें collision का, तो दिल बनाइए फटाफट, दिल बनाइए फटाफट बेटा, है ना। एसी की डीपीपी अपलोड हो चुकी है आई थिंक, चेक करो, डीपीपी वाले फोल्डर में जाओ, एसी का डीपीपी ऑलरेडी अपलोड हो चुका है, ठीक है। आओ बच्चों समझते हैं कि किसी भी collision के क्वेश्चन को कैसे क्रैक किया जाए, ठीक है, बिना किसी फॉर्मूले को रटे हुए। छोटा सा चीज आपको याद रखना है, उससे हो जाएगा। देखो बेटा, रिलेटिव वेलोसिटी पढ़ी है कभी? पढ़ी होगी, है ना, बिल्कुल पढ़ी होगी। देखो ये u2 से आगे जा रहा है और ये u1 से, तो इन दोनों के बीच की कितनी रिलेटिव वेलोसिटी है, किस वेलोसिटी से ये पार्टिकल इस पार्टिकल को अप्रोच करेगा, उसको हम बोलेंगे u1 minus u2, सही है। इसी को बोलते हैं वेलोसिटी ऑफ अप्रोच। अब ज्यादातर बच्चे परेशान रहते हैं, सर ये वेलोसिटी ऑफ अप्रोच क्या होता है, पढ़ा दो सर, आता नहीं है हमें। कुछ भी नहीं होता बेटा, इन दोनों का डिफरेंस होता है, ग्रेटर माइनस स्मॉलर, खत्म, ठीक है। तो u1 minus u2 is the velocity of approach before collision. और टकराने के बाद ये नमूने v1 और v2 speed से जा रहे हैं। इन जनरल हमने अज्यूम किया कि v2 greater than v1 है, तो हम बोलेंगे velocity of separation after collision क्या हो जाएगा, इसको थोड़ा सा आप सुधार लो, इसको v2 minus v1 रखोगे तब जाके ये पॉजिटिव रहेगा, ठीक है बेटा। इसको पॉजिटिव रखना चाहता हूं मैं, इसलिए ऐसा लिख रहा हूं। बात समझ में आ गई? So u1 minus u2 is what? Velocity of approach. और v2 minus v1 क्या है? Velocity of separation. Simple सी बात है, किस वेलोसिटी से वो अप्रोच कर रहे हैं और फिर किस वेलोसिटी से वो एक दूसरे से सेपरेट हो रहे हैं, दैट्स इट, रिलेटिव वेलोसिटी। कोई परेशानी यहां तक नहीं होनी चाहिए, है ना। u1 minus u2 approach, v2 minus v1 separation. अब एक चीज आती है जिसको हम बोलते हैं कोफिशिएंट ऑफ रेस्टिट्यूशन। क्या कहती है बेटा? Coefficient of restitution. Coefficient of restitution का फॉर्मूला होता है बच्चों, velocity of separation, relative velocity of separation divided by relative velocity of approach. Simple.
है ना। ई, ई कहते हैं इसको, कोफिशिएंट ऑफ रेस्टिट्यूशन। इससे पता भी चलता है कि कौन सा collision है। वैसे अभी आप देखोगे तो बताओ वेलोसिटी ऑफ सेपरेशन कितना है, u1 minus u2 है या फिर v2 minus v1 है? सेपरेशन की बात कर रहा हूं मैं, v2 minus v1 है। किस वेलोसिटी से वो एक दूसरे से सेपरेट हुए हैं? अच्छा देखो कितना है separation velocity, v2 minus v1 है सर, बिल्कुल सही है। अप्रोच वेलोसिटी क्या है? वो तो u1 minus u2 है। तो किसी भी क्वेश्चन में आप ऐसे निकाल सकते हो कोफिशिएंट ऑफ रेस्टिट्यूशन। पहला इक्वेशन यहीं से बनेगा बेटा, पहला इक्वेशन यहीं से बनेगा। एक इक्वेशन बना लोगे किसी भी क्वेश्चन में, ऐसा वाला बना लोगे बिल्कुल, है ना, v2 minus v1 upon u1 minus u2, ठीक है सर, समझ में आया। और दूसरा इक्वेशन होगा momentum conservation. दो इक्वेशंस दे रहा हूं, दो टैबलेट्स दे रहा हूं, है ना। आप डॉक्टर बनने वाले हो ना, आपको तो पता ही है, कोई भी बीमारी होती है, कोई भी मर्ज होता है, उसका इलाज होता है, कुछ आप दवाइयां दे देते हो। collision में सिर्फ दो टैबलेट्स हैं, ठीक है। एक टैबलेट है कोफिशिएंट ऑफ रेस्टिट्यूशन और दूसरी टैबलेट है बेटा momentum conservation. अच्छा सर ये momentum conservation कैसे करते हैं? देखो नमूनों, इनिशियल momentum पहली पार्टिकल का कितना हो जाएगा? अगर इसका मास आप m1 ले लो और इसका मास आप m2 ले लो तो फॉर्मूला क्या लिखोगे? m1 u1 plus m2 u2। ध्यान रखना ये सब वेक्टर्स हैं, डायरेक्शन मैटर करता है, ठीक है। m1 u1 plus m2 u2 is equal to m1 v1 vector plus m2 v2 vector. बेटा समझ में आया? ये इनिशियल momentum है, पहले पार्टिकल का इनिशियल वेलोसिटी u1, दूसरे का u2, तो ये पूरा इनिशियल momentum है। फाइनल वेलोसिटीज v1 और v2 है, तो ये फाइनल momentum है। ये दूसरी टैबलेट है बच्चों। किसी भी collision के क्वेश्चन को करने के लिए कितने टैबलेट्स की जरूरत है आपको? दो। एक कौन सा है? momentum conservation, जो कल से सीख रहे हो आप, और दूसरा कोफिशिएंट ऑफ रेस्टिट्यूशन जो आपको अभी अभी सिखाया गया है। कोई सा भी क्वेश्चन हो, अगर ये दो चीजें आपने लगा दी तो आपसे collision का क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। कोई बड़े बड़े फॉर्मूले रटने की जरूरत बिल्कुल भी नहीं है। और ये नेचुरल होता है, ये तो आपको नेचुरली आता है, इसको याद करने की जरूरत थोड़ी ना पड़ती है, है ना बेटा। और ये भी नेचुरली आपको याद हो जाएगा, सेपरेशन अपन अप्रोच। फील आई तो जल्दी से एक बार दिल बनाइए। आप जो पढ़ा रहे हो जेई के लिए भी है, बिल्कुल है बेटा, बेसिक कंसेप्ट तो बिल्कुल जेई के लिए भी है, है ना। प्रैक्टिस आपको थोड़ी सी ज्यादा करनी पड़ेगी जेई के हिसाब के क्वेश्चंस की, है ना। फील आई है बेटा, कम ऑन यार, तुम लोग एनर्जी नहीं दिखाते हो, ऐसा क्यों करते हो? आ गई है ना फील? अभिलिप्सा, अच्छा Abhilipsa Nandi is different, Abhilipsa GG sir का बच्चा is different, right? Nice, ठीक है, दो दो अभिलिप्सा है हमारी क्लास में, ओके। हाँ जी, अब देखो बेटा, कोफिशिएंट ऑफ रेस्टिट्यूशन की जो वैल्यूज होती हैं, ई की जो वैल्यूज होती हैं, अगर वो इलास्टिक collision है ना तो इसकी वैल्यू होती है वन। कितनी होती है इलास्टिक collision में? वन।
अगर ये परफेक्टली इनइलास्टिक है, याद है परफेक्टली इनइलास्टिक जिसमें बॉडीज चिपक के जाती हैं साथ में, चिपक जाती हैं आपस में, कॉमन वेलोसिटी हो जाती है, दोनों बॉडीज की वेलोसिटी सेम हो जाती है आफ्टर collision, वहां पे वैल्यू आती है बेटा जीरो। थोड़ा एक बार एग्जांपल देता हूं, देखो मान लो पहले u1 से चल रहा है ये और बाद में u2 से चल रहा है, मतलब दोनों वेलोसिटीज है ना वन और टू की, collision हुआ, ठीक है। अगर ये परफेक्टली इनइलास्टिक है तो क्या मैं कह सकता हूं दोनों आपस में चिपक जाएंगे और साथ में मूव करेंगे? यस सर, तो दोनों की स्पीड सेम हो जाएगी, फाइनल स्पीड। और फाइनल स्पीड सेम होने का मतलब क्या है? v1 is equal to v two हो जाएगा, है ना। पहले वाले का फाइनल स्पीड v1, दूसरे वाले का फाइनल स्पीड v2, दोनों एक दूसरे के बराबर। यहां देखो v2 minus we क्या आ जाएगा? जीरो। तो इसीलिए तो लिखा है E को जीरो, आप सब हैं हीरो। अरे फील आई, फील आ रही है? दोनों जब चिपक के जाते हैं आगे तो कोफिशिएंट ऑफ रेस्टिट्यूशन जीरो हो जाता है, क्योंकि v2 equal to we हो जाता है। ठीक है बेटा, चलिए तो इलास्टिक में कितना वन, परफेक्टली इनइलास्टिक में कितना है बेटा जीरो है E की वैल्यू। और हाँ, अगर वो पार्शियली इनइलास्टिक हुआ, पार्शियली इनइलास्टिक हुआ तो वहां पे जीरो से वन तक कोई भी वैल्यू हो सकती है जो या तो आपको गिवन होगी या तो वही आपको निकालना होगा। निकालना होगा तो ये सब चीजें गिवन होंगी, यहां से निकाल लोगे। और अगर ये गिवन होगी तो शायद वेलोसिटी पूछ लेंगे। तो कई बच्चे सोचने लग जाते हैं सर इसमें कैसे पता चलेगा कि पॉइंट वन भी तो हो सकता है, पॉइंट नाइन भी तो हो सकता है। तुम्हारी जिम्मेदारी नहीं है वो, वो एग्जामिनर की जिम्मेदारी है। या तो वो कोफिशिएंट ऑफ रेस्टिट्यूशन दे देगा तुम्हें ऑलरेडी, और या तो वो सफिशिएंट डेटा दे देगा वेलोसिटीज का, जिससे तुम कोफिशिएंट ऑफ रेस्टिट्यूशन निकाल पाओगे। एक और लास्ट चीज याद रखना बेटा, ये सब वेक्टर्स हैं, प्लीज रिमेंबर that, right. ये सब के सब जो है वो वेक्टर्स हैं। क्या हम क्वेश्चंस करने के लिए तैयार? क्या बेटा हम क्वेश्चन करने के लिए तैयार हैं? जल्दी बताइए फटाफट फटाफट, और फटाफट लाइक करिए सेशन को, ठीक है। 600 के ऊपर बच्चे देख रहे हैं बट लाइक्स अभी सिर्फ 500 कुछ है बेटा, ये गलत बात है, जल्दी से लाइक करिए। Aryan is saying sir feel आ गई। हरजीत बिल्कुल चश्मा लगा के हंसा जा रहा है। आर्यन भी कह रहा है, अच्छा आर्यन तो पहले ही कह चुका है, बहुत अच्छा पढ़ाते हैं, thank you बेटा, thank you, thank you everyone, thank you Acharya ji के शिष्यों। रेडी है ना क्वेश्चन करने के लिए? आहा, अरे यही तो चाहिए था। डीपीपी कहाँ मिलेगी? इस क्वेश्चन का आंसर करते करते है ना मैं थक चुका हूँ। अब मेरे को लगता है जब मैं सोऊंगा तो उठने के बाद मुझे यही सपने आएंगे। सो डीपीपी कहाँ मिलेगी, कौन से लिंक पे मिलेगी? बेटा डीपीपी का लिंक ये है, L I N K link T R dot E E, link T R dot E E slash मेरा नाम यानी कि Gaurav Gupta. इस लिंक में जब आप आ जाएंगे तो आपको सभी वीडियोस के, सभी लेक्चर्स के वीडियोस का लिंक भी मिलता है, हर एक सेशन का पीडीएफ भी मिलता है, सिर्फ डीपीपी नहीं, हर एक सेशन का बेटा पीडीएफ भी मिलता है आपको। और साथ ही साथ एक डीपीपी का फोल्डर अलग से बना हुआ है जहां पे सारे डीपीपीस मिलते हैं। आपसे अगर पिछला कोई डीपीपी मिस हुआ है तो वो भी वहां पे पड़ा हुआ है, ठीक है। आज पक्का होगा देखना, मैं रात में उठूंगा तीन बजे ऐसे उठ के, हाँ link tree link T R dot E E Gaurav Gupta, घर वाले बोलेंगे नया शुरू हो गया इसका, आज तक are you live are you live करता था, अब ये लिंक ट्री बताता रहता है लोगों को। खैर चलो कोई बात नहीं, मैंने गलत रिमोट हाथ में उठा लिया, इससे थोड़ा ना स्लाइड चेंज होती है, हाँ, इससे नहीं होती स्लाइड चेंज, इससे होती है बेटा। चलो कोई नहीं, तुम्हारे प्यार में देखो क्या क्या हो रहा है मेरे साथ। ये होता है स्लाइड चेंज करने का रिमोट। हाँ जी बताइए आंसर फटाफट बेटा, क्वेश्चन आपके सामने बिल्कुल तैयार है, गर्मा गर्म नया क्वेश्चन, ताजी ताजी इसकी स्मेल बेटा, फटाफट आंसर कर दो। Two bodies of mass five K G ten K G moving with velocities given है, collision हो रहा है। अच्छा यहाँ पे एक चीज़ लिखी है, देख लेना ना, मोनो इलास्टिक लिखा है यहाँ पे, फिर मत पूछना सर ई की वैल्यू बताओ, मैं नहीं बता रहा। सर आप लाइव होते हैं तो बताते क्यों नहीं हैं? विष्णु कह रहा है आप लाइव होते तो बताते क्यों नहीं। मैं सोच रहा हूँ देखो दिवाली में हर जगह लाइटें लगवाई जाती हैं, है ना, मैं यहाँ पे एक लाइव का स्टिकर लगा लेता हूँ, क्या कहते हो यार? उसमें लिखा रहेगा I am live और उसमें लाइट जलेगी बढ़िया, रेड कलर का बोर्ड होगा जैसे गाड़ियों की नंबर प्लेट होती है वैसा, वाइट कलर में लिखा रहेगा I am live, connection कर देंगे उसका इलेक्ट्रिसिटी से और वो बढ़िया जगमगाता रहेगा ऐसे, I am live, I am live. और ये मैं तब लगाऊंगा जब मैं लाइव सेशन ले रहा हूँ। अगर किसी वजह से कभी मेरे को रिकॉर्डिंग करनी पड़ गई, प्रीमियर वीडियो कभी हुआ, कभी कभी हो जाता है, तो मैं नहीं लगाऊंगा। अब खुश हो तुम लोग, यही चाहते हो ना, टीचर को जोकर बना दो, है ना, I am live का यहाँ पे लगा लो, और सर वो डीपीपी लिंक वाला यहाँ पे लगवा लो, link T R dot E slash Gaurav Gupta, है ना। टीचर इधर पढ़ा रहे हैं, यहाँ बढ़िया डिस्को की तरह लाइट जल रही है बिल्कुल, है ना, आपको सब कुछ दिखाई दे रहा है, link T R dot E, फिर यहाँ पे इंस्टा की आईडी, आहा हा फील आ जाएगी। क्या कहते हो यार? यही बस सर, यही कृपा अटकी थी, वरना सिलेक्शन तो पिछले साल ही हो जाता अगर ऐसे टीचर्स हमें मिल जाते, है ना। बहुत बढ़िया। और सर एक चश्मा भी लगा लो, उसमें दिल बना लो, बहुत दिल मांगते रहते हो, है ना, तो एक दिल वाला चश्मा ऐसे, यहाँ पे दिल और यहाँ पे भी दिल, है ना बेटा। हाँ अब आंसर बताओगे? <laughs> बहुत अच्छा है ना, गुड्डू कह रहा है बहुत अच्छा। चलो इसका आंसर होगा बच्चों, <clears throat> कहाँ है आंसर, आंसर हुआ कहाँ है?
माइनस टेन होगा फर्स्ट पार्टिकल का और फाइव होगा सेकंड पार्टिकल का, यानी कि ए। कितने बच्चों का ए आंसर आया है? कितने बच्चों का आंसर ए आया है? अगर आया है तो अच्छी बात है। विष्णु कह रहा है आपको तंग करने में मजा आता है। हाँ, मुझे भी बड़ा मजा आता है, कर लिया करो, कोई परेशानी नहीं मुझे, है ना। ये देखो, A will be the correct answer, minus ten और फाइव। चलिए मैं आपको ये क्वेश्चन बड़े अमेजिंग तरीके से अभी सॉल्व करके दिखा देता हूं बेटा, ध्यान से सुनते जाना, अच्छे से देखते जाना, ठीक है। कितनी टैबलेट्स की जरूरत है डॉक्टर लोगों? All the future doctors tell me to solve a question of collision, how many tablets do you need? You need just two pills, right? You need just two tablets. One tablet is momentum conservation and another one is the coefficient of restitution. Coefficient of restitution says v2 vector minus v1 vector is equal to, sorry, divided by u1 vector minus u2 vector. Very nice. Velocity of separation upon velocity of approach. ठीक है, बहुत बढ़िया बेटा। ये जो 10 और 5 आपको गिवन है वो इनिशियल वेलोसिटीज हैं। कैसी वेलोसिटीज हैं? इनिशियल। तो आपको u1 vector given है, आपको u2 vector भी गिवन है। V1 v2 आपको अभी पता है क्या? नहीं पता है। तो एक काम करो, v1 v2 का ना आप कोई भी डायरेक्शन अज्यूम कर सकते हो। जनरली आप ये अज्यूम किया करो कि आफ्टर collision 5 kg की वेलोसिटी इस तरफ हो जाएगी v1 और 10 kg की वेलोसिटी इस तरफ हो जाएगी v2। मुझे पता है अभी कुछ मेरे प्यारे प्यारे मासूम मासूम से बच्चे मुझसे पूछेंगे और उनका पूछना हक भी है, वो बोलेंगे कि सर आपने v1 को इधर कैसे लिया, किसने बताया आपको फोन करके कि v1 इधर ही होगा, और वो तो छोड़ो v2 को भी आपने उधर ही ले लिया, ये किसने बताया आपको? तो बेटा मुझे किसी ने नहीं बताया है, मैंने बस डायरेक्शन इस तरफ अभी एज्यूम कर ली है। बाद में अगर v1 मेरा नेगेटिव आ जाता है तो मैं समझ जाऊंगा कि मेरा अजम्पशन गलत था। सीखो इस चीज को, ये स्किल है बेटा। मैंने v1 को राइट की तरफ अज्यूम किया है और उसको पॉजिटिव मान के चलूंगा कि राइट की तरफ पॉजिटिव वेलोसिटी होती है। अगर मेरा आंसर नेगेटिव आ गया तो ये एक इंडिकेशन होगा, ये कोई शक्ति ब्रह्मांड की हमें ये बताना चाहती है, ये हमें मैसेज देना चाहती है कि बेटा जो तुमने v1 की डायरेक्शन ली थी वो गलत है, तुम्हारा आंसर नेगेटिव आ रहा है। ऐसी शक्तियां होती है ब्रह्मांड में जो आपको समय समय पे बताती हैं। ये आपका काम है कि आप उस इंडिकेशन को समझो। कई बार लाइटें बंद होती हैं, कुछ भी होता है, कुछ बताना चाहती है आपको कोई शक्ति, कुछ राज छुपे हुए वहां पे, वो आपको समझने पड़ेंगे। अगर आपने इधर अज्यूम किया और आपका आंसर नेगेटिव आ जाए तो एक बहुत बड़ा इंडिकेशन अपने आप में कि आपने गलत अजम्पशन लिया था, है ना। क्या बात है, देख रहे हो, मस्त पैरानॉर्मल माहौल क्रिएट कर दिया ना मैंने। चलो अब इसको सॉल्व करते हैं। देखो तो हम लिखेंगे momentum पहले वाले का, इनिशियल momentum. तो क्या momentum है? फाइव इंटू टेन। बताओ बेटा, अगर राइट की तरफ है तो पॉजिटिव ले लूं, कोई परेशानी है तुम्हें? राइट की तरफ पॉजिटिव ले लेते हैं, तो इसका momentum आएगा बेटा फाइव इंटू टेन, कैलकुलेटर यूज करो फिफ्टी। अरे वाह सर, फिफ्टी आ जाएगा। अच्छा इसका momentum क्या होगा?
टेन इंटू फाइव ये भी फिफ्टी होगा, लेकिन प्लस लिखूं या माइनस लिखूं? माइनस लिखना पड़ेगा क्योंकि मैंने तो राइट को प्लस लिया है तो लेफ्ट तो ऑटोमेटिकली माइनस हो जाएगा। तो हमारा साइन कन्वेंशन यहाँ पे ये है कि मैं राइट को प्लस लेना चाहता हूँ और लेफ्ट को मैं माइनस लेना चाहता हूँ। आप चाहें तो इसका उल्टा भी ले सकते हैं, आंसर में कोई भी फर्क नहीं पड़ेगा बेटा। यहाँ पे माइनस फिफ्टी लिख रहा हूँ मैं, प्लीज डाउट में मत आना। एक राइट है दूसरा लेफ्ट है, इसलिए एक प्लस एक माइनस लिया गया है, इक्वल टू। अब देखो फाइनल momentum लिखते हैं। फाइनल में मैंने दोनों को राइट की तरफ अज्यूम किया है, प्लीज पे अटेंशन, मैंने अज्यूम किया है, मुझे पता नहीं है कि राइट है या लेफ्ट है, मैंने बस अज्यूम किया है। तो मैं लिखूंगा फाइव we one पहले वाले के लिए, ठीक है, और दूसरे वाले के लिए टेन we to, सही है बेटा, दूसरे वाले के लिए टेन we to. चलो हो गया, ये इक्वेशन नंबर वन बन के तैयार है अपना गर्मा गर्म। ये जीरो हो जाएगा, हमें मिलेगा five V one plus ten V two बराबर जीरो। अच्छा इसको पांच से डिवाइड कर दो, फाइव से डिवाइड कर दो तो क्या मिलेगा, V one plus two V two equal to zero, equation number one, ठीक है। फाइव से बस डिवाइड किया बेटा और कुछ भी नहीं किया है। चलिए सर पहला इक्वेशन बन गया, दूसरे इक्वेशन की तरफ आ जाते हैं। बताइए कौन सा collision है, इलास्टिक collision है, तो ई की वैल्यू कितनी होगी बेटा, वन होगी। ई की वैल्यू अगर वन है तो आप क्या लिखेंगे, देखो V two minus V one, V two positive लेना है, we one को भी पॉजिटिव लेना है, हालांकि माइनस साइन बीच में है तो वो तो रहेगा ही, वो तो फॉर्मूले में ही है। अपॉन you one कितना बेटा, देखो टेन, you one कितना है टेन। अब देखना यहीं पे मिस्टेक होती है लोगों से, यहीं पे फंसते हैं। You one कितना है टेन माइनस you to कितना है, you to कितना है माइनस फाइव है, क्योंकि वो ऑपोजिट है। ये सब वेक्टर क्वांटिटीज हैं, यहाँ एरो ऐसे टाइम पास के लिए नहीं लगाया। मुझे रामायण महाभारत खेलने का शौक नहीं है यहाँ पे कि मैं इधर से तीर चला रहा हूँ और वहां से रावण तीर चलाए और दोनों भस्म हो जाए बीच में, कोई शौक नहीं मुझे ऐसा बेटा। ये वेक्टर मैंने लगाया क्योंकि ये वेक्टर क्वांटिटीज हैं, डायरेक्शन को भी ध्यान देना पड़ेगा आपको, डायरेक्शन का भी ध्यान देना पड़ेगा, ठीक है। अब देखो ये टेन माइनस you to कितना लिखोगे, माइनस फाइव, ठीक है, बहुत बढ़िया। इसको सॉल्व करोगे तो आंसर क्या आ रहा है, देखो आपको आंसर मिलेगा v two minus v one is equal to ten plus five fifteen, सही है बेटा, टेन प्लस फाइव फिफ्टीन। तो इसको ऐसा भी तो लिख सकते हो, यहाँ पे आप माइनस we one लिख लो, यहाँ पे आप we to लिख लो। अरे v two minus v one को ऐसे नहीं लिख सकता क्या, minus v one plus v two बिल्कुल लिख सकता हूँ, इक्वल टू फिफ्टीन हो जाएगा। ये इक्वेशन नंबर टू हो गया। अब इसको अपन करेंगे सॉल्व, वन और टू को बेटा अपन सॉल्व करेंगे, ठीक है। देखो सॉल्व करने के लिए क्या करो, इन दोनों को आप ऐड कर दो सिंपली, ठीक है। तो v one minus v one शून्य, two v one plus v two, sorry two v two plus v two three v two, और यहाँ पे फिफ्टीन प्लस जीरो फिफ्टीन, तो आंसर आ जाएगा we to का सबसे पहले तो फाइव मीटर पर सेकेंड। फील आई है, फाइव मीटर पर सेकेंड आ जाएगा। और ये पॉजिटिव आया है, ये पॉजिटिव आया है, मतलब ब्रह्मांड की शक्तियां हमें बता रही हैं कि गो अहेड, जो अज्यूम किया सही है, जाने दो, सही चल रहा है। तो ये फाइव बिल्कुल सही है, इस तरफ ही होगा इसका डायरेक्शन। लेकिन अब we one निकालते हैं, we one कैसे निकालेंगे, एक बार we to आ गया तो इस we to वाली वैल्यू को उठा के यहाँ पे रख दो, है ना, चुपचाप रख दो। तो क्या मिलेगा देखो, minus V one plus five is equal to fifteen, fifteen minus five हो जाएगा टेन, तो we one की वैल्यू आ जाएगी बेटा minus ten metre per second. ओ, यहाँ पे नेगेटिव आंसर आया है, इसका आंसर नेगेटिव आया है, मतलब क्या है, we one को आपने राइट की तरफ इमेजिन किया था बेटा, लेकिन एक्चुअली वो लेफ्ट की तरफ होगा। This is the right answer, ठीक है। तो ये सिर्फ यही बता रहा है कि लेफ्ट की तरफ होगा। बाय the way answer तो हमारा आ चुका है minus ten plus five, done and dusted. हाँ चलो बताओ, फील आई है? दो मिनट का समय है आपके पास, सब लोग इसको लिख लेंगे, सब लोग सेशन को लाइक कर देंगे और सब लोग चैनल को सब्सक्राइब कर देंगे। ये तीन चीजें कर लो, फिर मैं आगे बढ़ता हूं। और तब तक तुम्हारा मैं जहां मर्जी मान सकते हैं क्या, बिल्कुल अंश, अजम्पशन आप कोई सा भी ले सकते हो। अजम्पशन क्या, वो तो साइन कन्वेंशन है, आपको राइट इधर लेना है, प्लस लेना है, जो लेना है बस आप कर सकते हैं, ठीक है। मजा आ भी गया हो, क्या बात है। सर अभी तो आपने V one minus V two किया था। नहीं बेटा, ग, आ, माही, मैंने कभी नहीं किया V one minus V two. देखो वेलोसिटी ऑफ सेपरेशन देखो बेटा, V two minus V one लिखा है, यहाँ पे भी सुधारा है, देखो V one minus V two को सुधार दिया, V two minus V one लिखा है, है ना। बिल्कुल कंफ्यूज मत होना बेटा, मैंने हमेशा ही V two minus V one किया है। यहाँ पे भी देखो V two minus V one लिखा है फॉर्मूले में, और यहाँ पे भी V two minus V one ही लिखा है। मैं बिल्कुल अडिग हूँ अपने फॉर्मूले के साथ, है ना। हाँ जी, चलें आगे बढ़ें। कोई बोल रहा है सर थर्ड ऑप्शन। आ, देखो बेटा, जनरली राइट की तरफ को पॉजिटिव इसलिए लिया जाता है क्योंकि वो पॉजिटिव एक्स एक्सिस होती है। आप एक्स और वाई एक्सिस ऐसे ही तो बनाते हो बेटा, ऊपर वाई इधर एक्स, तो ये हमेशा राइट को पॉजिटिव इसलिए लिया जाता है। तो इस क्वेश्चन में भी लिखा तो नहीं है किस तरफ पॉजिटिव लेना है, लेकिन अगर कुछ भी नहीं लिखा है तो आप ऐसा ही मानते हो कि राइट पॉजिटिव होगा, पॉजिटिव एक्स एक्सिस है, और लेफ्ट नेगेटिव होगा। तो जाहिर सी बात है हमारा एक आंसर इसी कन्वेंशन से माइनस टेन आ रहा है, एक प्लस आ रहा है, तो मैं यही ऑप्शन दूंगा। कोई बोल रहा है सर थर्ड ऑप्शन क्यों नहीं होगा? थर्ड ऑप्शन कैसे हो सकता है? थर्ड ऑप्शन में तो ये टेन आ रहा है और ये माइनस आ रहा है, which is wrong, है ना। According to this sign convention यही ऑप्शन सही होगा, ठीक है, ठीक है, बहुत बढ़िया। We to उसी वाली इक्वेशन में क्यों रखा? सौम्या का डाउट है, सौम्या धवन का डाउट है कि सर कुछ भी करते हो आप और लॉजिक भी नहीं देते। <laughs> V2 को उठा के इसी इक्वेशन में क्यों रखा, यहां रखेंगे तो क्या बिगड़ जाएगा आपका, बताइए मुझे। नेशन वांट्स टू नो। कुछ नहीं बिगड़ेगा बेटा, वहां भी रख लो, ये तो सिंपल मैथ्स है, रख दो, क्या फर्क पड़ जाता है। V2 को चलो यहां रख दिया मैंने, ये लो ये लो यहां रख दिया, तो क्या बनेगा, V1 plus two five जा टेन बराबर जीरो, तो V1 equal to minus ten. अरे आहा, सेम आंसर। अरे कहीं भी रखो, ये तो बेसिक मैथ्स है बेटा, है ना। चलो बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। तो आंसर आ चुका है माइनस टेन और फाइव। अब ये एक घटिया सा इसी का बेटा मेथड है, फॉर्मूला, डायरेक्ट फॉर्मूला। कुछ लोगों को ये मेथड टफ लगा, मतलब इतना आसान मेथड तो है, एक बार ई का फॉर्मूला लगाना है, एक बार momentum conservation करना है, दो इक्वेशंस बनते हैं, दोनों को सॉल्व करना है, आंसर आ जाता है। लेकिन फिर भी अगर आपको ऐसा लगता है बेटा कि नहीं सर नहीं करना मुझे ऐसा सॉल्व, मुझे फॉर्मूला भी सिखा दो, तो फॉर्मूला बेटा ये रहा, रट लो, इसमें मैं कुछ ज़्यादा कर नहीं सकता, यही फॉर्मूला है। इतना ध्यान रखो कि ये दोनों इनिशियल वेलोसिटीज है जिसको हम u1 और u2 लिखा करते थे, और ये दोनों फाइनल वेलोसिटीज हैं जिसको हम v1 और v2 लिखा करते थे, ठीक है। तो अब समझ जाना यार, ये ये u1 हो जाएगा, है ना, ये u1 हो जाएगा, ये u2 हो जाएगा, ठीक है। ये ये v1 है एक्चुअली, फाइनल वेलोसिटी है। यहाँ पे भी बेटा u1 आ जाएगा और यहाँ पे भी बेटा u2 आ जाएगा। अब ये आपका होमवर्क है कि उसी क्वेश्चन में इस फॉर्मूले को लगा के सेम आंसर लाने की कोशिश करो, ठीक है। ये फॉर्मूला अच्छा लग रहा है क्या तुम्हें? ये अच्छा लग रहा है क्या इसको याद करना? मुझे तो बहुत बेकार लगता है ऐसे बड़े बड़े फॉर्मूले याद रखना, क्योंकि अगर एक जगह कुछ भी मिस हो गया, मान लो यहाँ पे टू मेरा मिस हो गया, या फिर यहाँ पे मैं माइनस के जगह प्लस लिख दिया मैंने, तो है ना अनर्थ हो जाएगा बेटा, धरती में कंपन बढ़ जाएगा, है ना, सारा समुद्र का पानी धरती पे आ जाएगा। और अगर आप ऐसा नहीं चाहते हैं, इस अनर्थ को होना नहीं होने नहीं देना चाहते हैं, तो आप सिर्फ दो टैबलेट्स का याद रखिए solution, coefficient of restitution, momentum conservation, खत्म, ठीक है। चलो अब बात करते हैं परफेक्टली इनइलास्टिक collision की। अच्छा बेटा एक बात और मैं आपको बता दूं, ठीक है, एक बात और मैं आपको यहाँ पे बता देता हूं। इलास्टिक collision जो होता है ना, इलास्टिक collision की जब आप बात करते हैं ना बेटा, देखो मैं तीनों लिखता हूं एक बार, इलास्टिक, ठीक है, फिर मैं लिखता हूं बेटा परफेक्टली इनइलास्टिक, ठीक है, और फिर लास्ट में मैं लिख रहा हूं पार्शियली इनइलास्टिक, ठीक। बताओ momentum conservation क्या तीनों में हो सकता है? बिल्कुल हो सकता है, अभी अभी सर ने पढ़ाया था, जैसा भी collision हो सब में momentum conservation होता है। तो अगर मैं यहाँ पे पी कंजर्वेशन लिख देता हूँ, पी कंजर्वेशन का क्या मतलब बेटा? momentum conservation, तो यहाँ पे भी होता है, यहाँ पे भी होता है और यहाँ पे भी होता है। ये momentum conservation की बात थी। लेकिन अगर बात करें बेटा एनर्जी कंजर्वेशन की, ये क्या है? एनर्जी का कंजर्वेशन है। मतलब पहले जो एनर्जी थी वही बाद में भी रह जाए, तो ऐसा हर collision में नहीं होता कि एनर्जी कंजर्व्ड रह जाए, सिर्फ और सिर्फ इलास्टिक collision में ही ऐसा होता है। सिर्फ इलास्टिक collision में बेटा एनर्जी कंजर्व्ड रहती है, समझ रहे हो? यहाँ पे भी एनर्जी का लॉस होता है, यहाँ पे भी एनर्जी का लॉस होता है। लॉजिक समझना है तो ऐसे समझो, इलास्टिक में क्या हुआ था, पहले ऐसे डिफॉर्मेशन हुआ, कुछ एनर्जी गई डिफॉर्मेशन में, वो एनर्जी वापस आ जाती है रिफॉर्मेशन होने के बाद, है ना। तो वैसे तो ये एक अजम्पशन ही है, क्योंकि यहाँ पे आप सब नेग्लेक्ट कर दोगे, हीट लॉस, साउंड में कोई एनर्जी नहीं जा रही, अजम्पशन है, तगड़ा अजम्पशन है, राइट। बट हाँ, ऐसा आप तब बोलोगे जब इलास्टिक collision होगा, एनर्जी कंजर्वेशन होगा, सिर्फ किस में होगा? इलास्टिक में होगा, बाकी दोनों में एनर्जी का लॉस होता है, ठीक है। चलो ये टेबल बना लो अगर चाहो तो। इलास्टिक, परफेक्टली इनइलास्टिक है ना, और पार्शियली इनइलास्टिक, तीनों में momentum conservation होता है, बट एनर्जी सिर्फ और सिर्फ इलास्टिक में ही कंजर्व्ड होती है, बाकी में एनर्जी का लॉस होता है। और अगर ये परफेक्टली इनइलास्टिक हो तब तो मैक्सिमम एनर्जी का लॉस हो जाता है। याद है वो आटे की बॉल, आटे की बॉल को आपने फेंका दीवार की तरफ, वो थोड़ा भी वापस जंप नहीं करती, थोड़ा भी रिफॉर्मेशन नहीं होता, थोड़ा भी वापस नहीं आती, वहीं पे या तो चिपक जाती है या तो वहीं पे गिर जाती है जस्ट नीचे चुपचाप, है ना। मैक्सिमम एनर्जी का लॉस कौन सी collision में, चलो रिवाइज करते हैं। बताइए बच्चों, nation wants to know, zero energy loss कौन सा collision? Elastic. Maximum energy loss कौन सा collision? Perfectly inelastic. थोड़ा बहुत एनर्जी लॉस कौन सा collision? पार्शियली इनइलास्टिक, क्योंकि यहाँ थोड़ा रिफॉर्मेशन भी हो जाता है, थोड़ा डिफॉर्मेशन भी हो जाता है। तो पूरी मैक्सिमम एनर्जी का लॉस परफेक्टली इनइलास्टिक, कुछ एनर्जी का लॉस नहीं इलास्टिक, थोड़ी बहुत एनर्जी का लॉस पार्शियली इनइलास्टिक। डन हो गया, डस्टेड हो गया, आगे बढ़ जाते हैं, ठीक है। अंडरटेकर ऑफ फिजिक्स, रामकरण वर्मा कह रहा है अंडरटेकर ऑफ फिजिक्स। ये क्वेश्चन ट्राई करो, ठीक है, ट्राई करो। अब तुम अंडरटेकर बोलोगे तो वैसे आंखें भी बनानी पड़ेगी क्या? मुझे नहीं आता वैसे वैसा बनाना कुछ भी, है ना। बाकी बोर्ड वोर्ड भेज देते हैं छपवाने के लिए यहाँ पे अपना I am live वाला, बहुत जल्दी। टेस्ट कब होगा? देखो नेक्स्ट वीक से सब कुछ बढ़िया स्ट्रीमलाइन हो जाएगा। इस वीक तो आप लोग भी थोड़ा दिवाली की वजह से है ना, थोड़ा तो प्यार से ही चल रहे हो, देखने को मिल रहा है, बट हाँ नेक्स्ट वीक से सब कुछ बिल्कुल सही ट्रैक पे कर देंगे बेटा, ठीक है। बताइए क्या आंसर आ रहा है। अच्छा ये कौन सा collision है पहले तो ये समझो। इसका आंसर है बेटा, कहाँ गया आंसर?
Ten metre per second is the answer. और bodies collide and stick with each other, कौन से collision में ऐसा होता है कि bodies collide and stick with each other? Perfectly inelastic. अच्छा देखना, इसमें एक ना फायदा होता है आपको, इसमें सिर्फ momentum conservation से ही आंसर आ जाता है। पता है तुम्हें क्यों ऐसा होता है? क्योंकि देखो अगर ये परफेक्टली इनइलास्टिक है, चिपक के जा रहे हैं दोनों, तो ई की वैल्यू तो जीरो हो जाएगी, है ना। ई की वैल्यू जीरो यानी कि V two minus V one upon U one minus U two zero, यही तो होगा, है ना। तो यहाँ पे आपको यहाँ से कोई इंफॉर्मेशन नहीं मिलेगा, इस इक्वेशन से कोई इंफॉर्मेशन नहीं मिलेगा, इसकी जरूरत ही नहीं पड़ती है। सिर्फ momentum conservation करो, आंसर आ जाता है। Two bodies mass ten K G five K G moving velocity five and twenty in same direction, तो इसका momentum कितना हो जाएगा, ten into five fifty. Same direction मतलब वो भी उधर ही जा रहा है, फाइव इंटू ट्वेंटी ये हो जाएगा आपका हंड्रेड, है ना, तो ये हंड्रेड हो गया। इक्वल टू फाइनल momentum, इसकी स्पीड मान लो we one है बाद में, ठीक है, इसकी स्पीड मान लो बाद में we one है, इसकी बाद में we to है, तो क्या लिखेंगे इसका momentum बेटा, पहले वाले का, पहले वाले का momentum लिखेंगे five into sorry ten into V one mass into velocity, और दूसरे वाले का लिखेंगे फाइव इंटू we to. हो गया बेटा खत्म। और फिर हम बोलेंगे we one और we to दोनों एक दूसरे के बराबर हैं, दोनों एक दूसरे के बराबर हैं क्योंकि स्टिक हो जाते हैं वो, है ना। तो ये बन गया वन फिफ्टी, ये बन गया ten plus five fifteen times V, और वी की वैल्यू आ जाएगी ten metre per second, done and dusted, है ना। अच्छा तुम्हें समझ में आया कि कल वाली क्लास में तुमने एक collision का क्वेश्चन कैसे उड़ा दिया था बिना कोफिशिएंट ऑफ रेस्टिट्यूशन पढ़े? इसलिए उड़ा दिया था क्योंकि वो परफेक्टली इनइलास्टिक का था, वहां पे भी बॉडीज आपस में चिपक के जा रही थी, और जब ऐसा क्वेश्चन बन जाता है तो सिर्फ एक टैबलेट की जरूरत पड़ती है, एक टैबलेट से काम पड़ जाता है, यहाँ पे एंटीबायोटिक खाने की जरूरत नहीं है, समझ रहे हो ना, ऐसा कुछ समझ लो। सिर्फ momentum conservation से काम कब चल जाता है, अगर ई की वैल्यू जीरो हो। इसीलिए कल आपसे वो क्वेश्चन बड़ी आसानी से हो गया था, सिर्फ momentum conservation किया था और आंसर आ गया था। वही तो हो रहा है यहाँ पे भी। लेकिन अगर ई की वैल्यू जीरो ना हो के कुछ और हो जाए, जीरो पॉइंट वन हो जाए, जीरो पॉइंट टू हो जाए या फिर वन हो जाए, कोई भी और वैल्यू हो, तो दोनों टैबलेट्स खानी पड़ती है बेटा, ठीक है। तो ये बीमारी थोड़ी छोटी बीमारी है, यहाँ पे बिना एंटीबायोटिक के, है ना, बढ़िया एक टैबलेट लो ठीक हो जाता है, बाकी में आपको दोनों की जरूरत पड़ने वाली है, ठीक है। चलो, तो ये क्या सेम क्वेश्चन है क्या? मुझे सेम क्वेश्चन की तरह क्यों दिखाई दे रहा है? नहीं, सेम तो नहीं है। हाँ सेम तो नहीं है। देखो यहाँ पे दोनों सेम डायरेक्शन में जा रहे थे, यहाँ पे दोनों सेम डायरेक्शन में जा रहे थे बेटा, यहाँ पे देखोगे तो दोनों ऑपोजिट डायरेक्शन में जा रहे हैं। बताओ आंसर, सर को आंसर चाहिए, फिर खत्म करते हैं क्लास को, ठीक है। सर को फटाफट आंसर दो बेटा, फिर आगे बढ़ते हैं, खत्म करते हैं।
वैष्णवी कह रही है बस भी करो सर। अरे सॉल्व कर दो, तुम्हारे लिए तो है। बस बस ये लास्ट क्वेश्चन है, फिर छुट्टी है, ठीक है। यह लास्ट क्वेश्चन है मेरे प्यारे प्यारे मासूम मासूम बच्चों। सर मेरा मोबाइल पानी में गिर गया, तुम ये फिजिक्स पढ़ते पढ़ते पानी में क्या कर रहे थे? अच्छा आप समझा मैं, सरकैज्म था, फील की गंगा बह गई है ना, पानी में गिर गया फोन। वाह वाह नमूने वाह। इसका आंसर जो आएगा बेटा वो आएगा माइनस टेन बाई थ्री। देखो ये बिल्कुल पिछले क्वेश्चन की तरह ही है, लेकिन डिफरेंस क्या है, इसका momentum आप लिखोगे फिफ्टी, फिफ्टी लिखोगे, लेकिन इसका इनिशियल momentum आप लिखोगे माइनस हंड्रेड। समझ में आ रही है बात, क्योंकि वो ऑपोजिट डायरेक्शन में है। लेकिन हम इतने ढीठ हैं कि हम हमेशा फाइनल वेलोसिटी को इधर ही मान के चलते हैं, हम इधर ही मान के चलते हैं फाइनल वेलोसिटी को, कुछ भी हो जाए। बाद में भले आंसर नेगेटिव होना होगा, ब्रह्मांड की शक्तियां हमें अगर बताना चाहती हैं कि कुछ गलत है तो बता दें, उनका काम है, मेरा काम है मैं राइट की तरफ लूंगा, खत्म। मैं टेंशन नहीं लेना चाहता, कोई कंफ्यूजन नहीं चाहिए लाइफ में। हमेशा फाइनल वेलोसिटी को राइट की तरफ लो, पॉजिटिव मानो, ब्रह्मांड की शक्तियां बताएंगी कि बेटा कुछ गड़बड़ है, नेगेटिव आंसर आ गया तो ऐसा होगा, अदरवाइज नहीं, ठीक है। तो दोनों की वेलोसिटी, कॉमन वेलोसिटी राइट की तरफ v मान लीजिए, तो momentum होगा टेन प्लस फाइव फिफ्टीन, क्योंकि साथ में मूव करेंगे दोनों, तो टोटल मास एक साथ लिया जा सकता है। मल्टीप्लाइड बाई v कर दीजिए बेटा, तो आंसर आ जाएगा minus fifty is equal to fifteen v, सही है ना? अरे सब सही तो लिख रहा हूँ, minus fifty is equal to fifteen v. अब इसको जस्ट आप सॉल्व कर दो तो आंसर आ जाएगा माइनस फिफ्टी बाई फिफ्टीन, जिसको कि आप शायद लिख सकते हैं माइनस टेन बाई थ्री। देखो ब्रह्मांड की शक्तियों ने बताया कि तुम्हारा अजम्पशन बेटा रॉन्ग है, तुम्हारा अजम्पशन कैसा है, रॉन्ग है। असल में ये दोनों बॉडीज collision के बाद लेफ्ट की तरफ जाएंगी, जिसका लॉजिक आप ऐसे भी समझ सकते हो कि है ना, ये ज्यादा momentum के साथ आ रहा है, देखो ट्वेंटी इंटू फाइव, इसका momentum ज्यादा है, इसका momentum कम है, तो ये जब आके इससे टकराएगा तो दोनों को लेके इधर निकल लेगा। हाँ हाँ हाँ, फील आई है, फील आई है ना? इसका momentum देखो ज्यादा है ना, ट्वेंटी इंटू फाइव हंड्रेड है, इसका momentum तो फिफ्टी है, ये ऐसे आके इससे टकराता है, इसको बटोर लेता है और फिर आगे घूम जाता है ऐसे, इसलिए इधर आंसर आएगा। तो आंसर क्या है बेटा, माइनस टेन बाई थ्री, ये तो ऑप्शन में ही नहीं है, ऑप्शंस गलत है बेटा, I am really sorry for that, but हाँ आंसर सही है <laughs> माइनस टेन बाई थ्री, ठीक है। ऑप्शंस यहाँ पे गलत है, ऑप्शन शायद पिछले वाले क्वेश्चन के आ गए होंगे, मुझे ऐसा लग रहा है। हाँ ये ऑप्शंस पिछले क्वेश्चंस के आ गए हैं गलती से, बट हाँ क्वेश्चन चेंज है तो ऑप्शंस भी चेंज होने चाहिए थे। ये प्रिंटिंग मिस्टेक है, इसको कृपया आप नेग्लेक्ट करें, बड़े बड़े प्लेटफॉर्म में छोटी छोटी बातें होती रहती हैं। मिटा दिया मैंने इसको, मिटा के रख दिया, ठीक है। Minus ten by three is the correct answer. और होमवर्क, ये होमवर्क है बेटा, देखो कौन सा collision है ये, यहाँ पे ई की वैल्यू हाफ गिवन है, वन बाई टू गिवन है, तो कौन सा collision होगा, पार्शियली इनइलास्टिक होगा। तो ये आपका होमवर्क है, आप इसको करके आएंगे, ठीक है। ये फाइव मीटर पर सेकेंड, ये थ्री मीटर पर सेकेंड दोनों आगे जा रहे हैं, ई की वैल्यू हाफ है, आपको बताना है दोनों की फाइनल वेलोसिटीज। कर लोगे क्या?
कर लोगे क्या? क्योंकि टाइम हो गया है क्लास का, वरना मैं करा देता। नेक्स्ट क्लास में करा दूंगा अगर आपको डाउट रह गया तो, ठीक है। तो दिल बना दो अगर कर लोगे तो। बताओ कितने टैबलेट से सॉल्व हो जाएगा ये क्वेश्चन? एक से काम चल जाएगा क्या momentum conservation से? नहीं चलेगा, दोनों लगानी पड़ेंगी। कोफिशिएंट ऑफ रेस्टिट्यूशन भी लगेगा और momentum conservation भी लगेगा। और फाइनल वेलोसिटी बिल्कुल ढीठ की तरह दोनों की इधर ही ले लेना, we one we to. इसमें कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं चाहिए अपन को, वरना कंफ्यूजन आएगा अननेसेसरीली। फाइनल हम लोग कुछ भी हो जाए, चाहे दिन का रात हो जाए, रात का दिन हो जाए, हम फाइनल वेलोसिटी इधर ही मान के चलेंगे। हाँ, आंसर अगर नेगेटिव आएगा तो हम समझ जाएंगे कि थोड़ी गलती हो गई, कोई बात नहीं, आंसर तो सही आ जाएगा, है ना। चलो बेटा, इसका आंसर भी सर ने दे रखा है, आप देख लेना एक बार सॉल्यूशन भी, है ना। और ये एक और होमवर्क है बेटा। अरे ये क्वेश्चन हमने किया था, किसी को याद है? एनर्जी कंजर्वेशन में किया था मैंने, तब भी तुम्हें बताया था कि देखो बिना collision पढ़ाए collision का क्वेश्चन करा रहा हूँ, एनर्जी कंजर्वेशन, ठीक है। ये किया था, कुछ बच्चों को याद होगा। टकराने के बाद 50% एनर्जी लॉस हो गई, फिर सेम हाइट तक चला जाता है, तो बताना इनिशियल स्पीड कितनी थी, 20 आंसर आता है। ट्राई कर लेना एक बार इसको, ठीक है। चलो तो यस, आज के लिए इतना ही है बच्चों। सब्सक्रिप्शन के बारे में आप जानते हैं, आइकॉनिक और प्लस दो ऑप्शंस हैं। आइकॉनिक में आपको पर्सनल मेंटर भी मिल जाते हैं जो आपको गाइड करेंगे, जो आपको स्टडी प्लानर्स देंगे, जिससे कि आप तैयारी बहुत अच्छे से कर पाओ। दोनों के लिए कोड लगाना है जी जी लाइफ, दोनों में ये कोड लग जाएगा। एक्सप्लोर करो। सिक्स मंथ्स का ऑप्शन आइकॉनिक में भी है और प्लस में भी है। Anything that you can, you want you can buy, ठीक है। चलिए बच्चों, ये हमारी अमेजिंग सी टीम है, आपको पता ही है इसके बारे में। सब्सक्राइब करो इस सेशन को, मतलब सेशन को कैसे सब्सक्राइब करोगे, चैनल को यार, कमाल करते हो मतलब। हाँ, तो सब्सक्राइब करो, बेल आइकन दबाओ, चैनल को लाइक करना है। लेकिन जितने भी बच्चे अभी तक देख रहे हैं, लाइक करिए सेशन को, तभी आप जाएंगे सेशन छोड़ के। बेटा छह बजे कौन सी क्लास है? छह बजे आज इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स वन शॉट में होने वाला है, मिस मत कर देना, बहुत इंपॉर्टेंट सेशन होगा, ठीक है। ये बाकी चैनल्स भी चेकआउट करिए हमारे, और साथ ही साथ जी जी लाइफ कोड लगाइए, मैक्सिमम डिस्काउंट ले जाइए, ठीक है। मिलते हैं फिर। सर कैसे कर लेते हो आप? <laughs> ऑब्लिक कब कराओगे? ऑब्लिक के लिए पहले तो डीपीपी में क्वेश्चन दूंगा, डीपीपी का जब सॉल्यूशन होता है तो उसमें ऑब्लिक का सॉल्यूशन दे दूंगा, खत्म। बाकी मेरी तरफ से collision टॉपिक खत्म है। ऑब्लिक आपको डीपीपी के अंदर पहले मिलेगा, आप पहले प्रैक्टिस करोगे। मैंने थ्योरी पढ़ा दी ऑब्लिक की कि अलोंग the impact वाली लाइन में हम लोग करते हैं momentum कंजर्व। बाकी क्वेश्चन कराना मेरी जिम्मेदारी, मुझ पर छोड़ दो, ठीक है बेटा। अपनी बढ़िया सी तैयारी शुरू कर दो। गाना गाओ दिवाली वाला, हैं यही कराओ तुम मुझसे। चलो मैं जा रहा हूँ अभी, bye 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 bye.